हेलो बच्चों, तो यहां पर आज हम लोग पढ़ रहे हैं क्लास नाइन्थ के इतिहास के अध्याय नंबर एक को, जिसका नाम क्या है? फ्रांसीसी क्रांति। यानी कि फ्रांसीसी क्रांति के बारे में यहां पर हम पूरी तरीके से पढ़ने वाले हैं। फ्रांसीसी क्या क्रांति क्या थी, क्यों हुई थी, कब हुई थी, सभी चीजें पढ़ेंगे और साथ में इसका प्रभाव भारत के ऊपर क्या पड़ा यह भी पढ़ेंगे। तो अगर आप इस वीडियो को जल्दी से देखना चाहते हैं तो 1.25x स्पीड पर देख लीजिए या फिर 1.5x पर देख लीजिए, जल्दी से आपका वीडियो खत्म हो जाएगा, आपकी पढ़ाई भी जल्दी हो जाएगी। अब यहां पर देखिए फ्रांसीसी क्रांति की बात कर रहे हैं, तो फ्रांसीसी क्रांति भैया हुई कहां थी? नाम तो आपको दिख रहा है फ्रांस, तो भैया फ्रांस में हुई थी। तो अगर आप एक तरीके से चलते हैं दुनिया में तो यह हमारा पृथ्वी है। अब इस पृथ्वी में हमारा भारत यहां पर है, जैसे कि यहां पर आप देख सकते हैं कि हमारा भारत है, ठीक है। हमारा भारत कहां है यह तो आपको पता चल गया, लेकिन फ्रांस कहां है भाई? तो यहां से इस प्रकार से यह पूरा एशिया का इलाका है। इस एशिया से इधर जाएंगे तो सऊदी अरब वगैरह आ गया, एशिया ही में है। फिर यहां पर यह अफ्रीका है, इसके ऊपर हमारा यहां पर आता है यूरोप। यूरोप में यहां पर अगर आप थोड़ा सा जूम करें तो एक सेकेंड मैं यहां पर ऊपर जूम करता हूं, यहां पर जूम करें तो यहां पर आपको फ्रांस नाम का देश दिख रहा है। यह है आपका फ्रांस। यहां पर बगल में इसके यूके है, इधर स्पेन है, इधर आपका बेल्जियम है, नीदरलैंड है, यहां पर जर्मनी है, ये सारे देश यहां पर आप देख सकते हैं। यह है फ्रांस और इसी फ्रांस की हम यहां पर बात कर रहे हैं और यहां पर होने वाले एक क्रांति की बात कर रहे हैं जिसको कि हम फ्रांसीसी क्रांति के नाम से जानते हैं। अब ये फ्रांसीसी क्रांति की जो शुरुआत हुई थी वो कहां हुई थी भाई? वो पेरिस में हुई थी। अब ये पेरिस में हुई तो थी, लेकिन पेरिस शहर को जरा सा अगर हम लोग ध्यान दें तो ये है पेरिस शहर, वही शहर जहां की आपका आईफल टावर है। ये तस्वीर आपका पेरिस शहर का, ठीक है। अब यहां पर आगे बढ़ें तो आगे हमारे सामने थोड़ी सी शुरुआत करते हैं। यहां पर क्या-क्या बातें हैं, थोड़ा सा इंट्रो दिया गया है शुरुआत में। अब जब आप इस पैराग्राफ को अच्छे से ध्यान देंगे, पहला पैराग्राफ यानी पहला पेज जो है, यहां पर आपको एक तारीख मिलेगी सबसे शुरुआत में। यह तारीख कौन सी है? यह तारीख है 14 जुलाई सत्रह सौ नवासी। अब यह तारीख है 14 जुलाई सत्रह सौ नवासी, तो यह तारीख यहां क्यों लिखी गई है? यह तारीख इसलिए लिखी गई है क्योंकि फ्रांस की जो क्रांति हुई थी उसकी शुरुआत इसी तारीख को हुई थी। तो अगर आपसे एग्जामिनेशन में कभी भी प्रश्न पूछे कि फ्रांसीसी क्रांति कब हुई थी या फिर कब शुरू हुई थी, तो आपको यह उत्तर देना है। क्या उत्तर देना है? 14 जुलाई सत्रह सौ नवासी। फ्रांसीसी क्रांति कब शुरू हुई थी? 14 जुलाई सत्रह सौ नवासी। या फिर कब हुई थी? 14 जुलाई सत्रह सौ नवासी।
अब कब शुरू हुई थी यह क्यों कह रहा हूं, क्योंकि यह शुरुआत का दिन है। लेकिन अगर आप इंटरनेट पर सर्च करें या फिर दूसरे कोई किताब पढ़ें तो आपको अलग-अलग डेट मिल जाएंगे, लेकिन यहां पर क्लास 10 के हिसाब से हमको यही डेट ध्यान में रखना है, ठीक है। अब यहां पर आगे बढ़ें तो अब यहां पर आपको 14 जुलाई सत्रह सौ नवासी के दिन पेरिस शहर में क्या हुआ था, क्या हो रहा था, उसका एक ब्यौरा दिया गया है। अब यहां पर सबसे पहले क्या हुआ था कि 14 जुलाई सत्रह सौ नवासी की सुबह में, कब? सुबह सुबह एकदम जब लोग भोरे भोरे उठे थे, नींद से एकदम उठे थे ना, उसी समय का बात हो रहा है कि सुबह में क्या हुआ, पेरिस शहर में आतंक का माहौल था। मतलब पूरे शहर में लोग डरे सहमे, एकदम सोच सोच कर यार वो, वो बहुत डरे हुए थे लोग। क्यों डरे हुए थे? क्योंकि यहां पर अफवाह फैल गई थी। अफवाह मतलब क्या? झूठ मूठ की खबर, झूठ मूठ की बात लोगों में फैल गई थी। क्या फैल गया था बात लोगों में कि भाई यहां पर जो सम्राट है उसने बुलाया है सेना को और सेना जो है सीधे लोगों पर गोली चलाने वाली है। अब यहां पर सेना को बुलाया गया था, सेना आ रही थी शहर में, लेकिन वो गोली चलाने के लिए नहीं आ रही थी, किसी और कारणों से आ रही थी। अब वो हम आगे देखेंगे क्यों आ रही थी। सेना को बुलाया गया था शहर में कि भाई शहर में आओ, थोड़ा संभालो शहर को, लेकिन यहां पर लोगों में झूठी अफवाह, झूठी खबर फैल गई कि सेना आकर सीधे जनता पर गोली मारने वाली है, जनता को गोली चलाने वाली है। अब यहां पर इस चीज को देखते हुए जब लोगों के बीच में यह खबर फैली ना कि भाई सेना आकर सीधे गोली मार देगी, तो लोग एकदम आग बबूला हो गए कि कैसे गोली मार देगी, कैसे लोगों को मार देगी, उन लोग मारेगा पहले हम लोग मार देंगे। इसलिए यहां पर लोगों ने क्या किया, लोगों ने अपना एक समूह बना लिया, ग्रुप बना लिया। करीब सात हजार की संख्या में लोग जो थे, चाहे वो मर्द हो औरत हो, सभी प्रकार के लोग सात हजार की संख्या में जमा हुए और ये शहर के टाउन हॉल के सामने जमा हुए और वहां पर इन्होंने एक जनसेना बनाने का निर्णय लिया। जनसेना क्या होता है? मिलिशिया, मतलब कि जैसे कभी देखते हैं ना कि यहां पर मतलब सेना क्या होता है, सेना होता है एक प्रकार से उसका ट्रेनिंग होता है, तैयारी होती है, उनको वेतन मिलता है, पूरा एकदम स्ट्रक्चर होता है, वैसा होता है सेना। जनसेना मतलब कि कोई तैयारी नहीं है, कुछ भी नहीं है, लोग भीड़ में आए, हथियार उठाकर लड़ने लगे। तो यहां पर लोगों ने क्या किया, सात हजार की संख्या में जमा हुए टाउन हॉल के सामने और बोला कि अब हम लोग जनसेना बनाएंगे, मिलिशिया बनाएंगे और हम लोग क्या करेंगे, आने वाली जो सेना है, राजा की सेना, उससे हम लोग लड़ाई करेंगे, उससे हम लोग एकदम युद्ध करेंगे। इसके लिए इन्होंने क्या किया, इन्होंने बोला कि अब हमको चाहिए हथियार, क्योंकि आपको पता है कि कोई भी लड़ाई लड़ने के लिए, कोई भी सेना को काम करने के लिए हथियार बहुत जरूरी होता है। तो यहां पर ये जो लोग थे, ये जो सात हजार की संख्या में लोग थे, इन लोगों ने क्या किया, जितने भी सरकारी बिल्डिंग थे यहां पर हथियारों की खोज शुरू कर दी। सभी सरकारी बिल्डिंग में जबरदस्ती घुसने लगे, हथियार खोजने लगे, ताकि ये आने वाली सेना का सामना कर सके।
अब जब यहां पर ये सारे लोग जो थे वो सरकारी बिल्डिंग में घुसने लगे तो यहां पर जितने भी सरकारी बिल्डिंग थे पेरिस में, उन सभी पर एक प्रकार से हमला होने लगा। हमला इन द सेंस कि भाई ऐसा थोड़ी था कि आप सरकार से गुस्सा हैं और सरकारी बिल्डिंग में घुस रहे हैं, वहां पर हथियार खोज रहे हैं, तो वहां ऐसा थोड़ी है कि बस हाँ हाँ कोई चीज टच नहीं करना, नहीं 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 नहीं, जो मिले तोड़ दो, जो मिले फोड़ दो, सब बिल्डिंग आग लगा दो, इस प्रकार से लोग थे, लोग बहुत गुस्सा थे। अब यहां पर एक जगह था, एक जगह क्या था, वो था बास्तील, बास्तील का किला। यह बास्तील का किला भी पेरिस में ही था। अब यहां पर जब पूरी जो भीड़ थी वो अलग-अलग बिल्डिंग में खोज रही थी कि हथियार मिल जाए, तो उसी भीड़ में से 100-200 कुछ होंगे लोग, बहुत सैकड़ों की संख्या में जो लोग थे ये पेरिस शहर के पूर्वी भाग की ओर चल गए और बास्तील के किले को, किले की जेल को तोड़ डाला। अब ये जो बास्तील का किला है ये एक प्रकार का जेल था, यहां पर इन्होंने हमला किया और यहां पर इन्होंने इस जेल को तोड़ दिया। और यहां पर इन्होंने हमला क्यों किया था? हमला करने का मुख्य कारण था कि इनको लगता था कि भाई किला है, यहां पर जेल है, तो यहां पर हथियार भी रखा होगा, तो हम लोगों को हथियार मिल जाएगा। अब जब यहां पर यह जो लड़ाई हुई, जहां पर यह किला था, किला में सैनिक भी थे, यहां पर लड़ाई हुई तो यहां पर बास्तील का कमांडर मारा गया। बास्तील का कमांडर, जैसे आज हम लोग के शहर में जो भी जेल होते हैं वहां पर जेलर होते हैं, वहां पर जो जेल था वहां पर कमांडर था, मतलब कि लीडर, जो मेन लीडर हो गया ना जेलर, उसकी बात हो रहे हैं। और यहां पर जितने भी कैदी कैद थे इनको छुड़ा लिया गया। और यहां पर इनकी संख्या कितनी थी कैदियों की? सिर्फ सात थी, मतलब सिर्फ सात कैदी थे, फिर भी छुड़ा लिया कि भाई चलो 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 तुम लोग को यहां नहीं रहना है। अब यहां पर यह जो किला था या फिर ये जो जेल था, ये ऐसा नहीं है कि सिर्फ यहां पर एक कारण था हमला करने का। दूसरा कारण हमला करने का यह भी था कि ये जो किला था या फिर ये जो बास्तील का जेल था, ये एक प्रकार से सम्राट की ताकत को दर्शाता था, सम्राट की निरंकुश ताकत को दर्शाता था। मतलब कि जो भी राजनीतिक प्रतिद्वंदी होते थे, मतलब जो भी लोग राजा के खिलाफ बोलते थे, उनको इसी जेल में उठाकर डाल दिया जाता था। तो तस्वीर आप यहां पर देख सकते हैं, तस्वीर देखिए, यहां पर भीड़ है, ये पेरिस के सड़कों पर भीड़ है जो कि अलग-अलग जितने भी सरकारी बिल्डिंग है सब में घूम रही है। और अंत में कहां पहुंचती है ये भीड़? अंत में ये पहुंचती है भीड़ कहां पर? बास्तील के किले पर। और इस किले पर हमला करती है, इस किले को तोड़ देती है और इनसे कैदियों को छुड़ा लेती है और जो भी थोड़ा मोड़ा हथियार मिलता है उनको ये अपने पास ले लेते हैं। समझ गए? तो यहां पर क्या हुआ? यहां पर यह चीज मैंने क्या कहा कि मैंने कहा कि सम्राट की निरंकुश शक्तियों का प्रतीक होने के कारण बास्तील किला लोगों की घृणा का केंद्र था। मतलब कि लोग इस किले से नफरत करते थे। क्यों करते थे भाई? क्योंकि यह राजा की ताकत को, सत्ता को दिखाता था। जो भी राजा के खिलाफ बोलता था इसी किले में, इसी जेल में डाल दिया जाता था। इसलिए लोग इस किले से क्या करते थे?
नफरत करते थे और इसलिए भी इन्होंने इस किले के ऊपर हमला किया या फिर इस किले को तोड़ दिया। और इतना ही नहीं, इसके बाद देखिए क्या किया गया, इस किले को पूरी तरीके से ढहा दिया गया, पूरा ध्वंस कर दिया गया और इसके बाद जितने भी अवशेष बचे उनको बाजार में उन लोगों को बेच दिया गया जो इस ध्वंस को बतौर स्मृति चिन्ह संजोना, संजो, संजोना चाहते थे। मतलब पूरा बिल्डिंग गिरा दिया, पूरा किला गिरा दिया और उस किले से जो ईंट निकली, पत्थर निकले, उन सभी को बाजार में ले जाकर लोगों ने बेचना शुरू कर दिया कि चलो चलो दो रुपया में खरीद लो, पांच रुपया में खरीद लो। वहां पर दूसरा चलता था, मैं रुपया बोल रहा हूं, ठीक है, जितना में खरीदना है खरीद लो। क्यों? क्योंकि लोग इसको, इससे नफरत करते थे और यह बहुत बात, बड़ी बात थी फ्रांस की जनता के लिए कि इस किले को ढहा दिया गया था और इसको याद के तौर पर जो भी रखना चाहता था वो इसको खरीद सकता था। अब इसके बाद आगे बढ़ें तो आगे यहां पर क्या हुआ, जब यहां से इस क्रांति की शुरुआत हो गई, यहां पर सेना के खिलाफ, सरकार के खिलाफ, राजा के खिलाफ जनता उठ खड़ी हुई और जनता ने आंदोलन कर दिया। तो इसी प्रकार के कई आंदोलन या फिर संघर्ष पेरिस के बाहर या फिर पेरिस में भी और गांव के क्षेत्रों में भी, पेरिस के बाहर भी होने लगे। मतलब कई दिनों तक इसी प्रकार का संघर्ष चलता रहा, सेना से लड़ाइयां चलती रही, राजा की सेना से, और अधिकांश जनता पावरोटी की महंगी कीमतों का विरोध कर रही थी। तो यहां पर एक के कारण आपको पता चला कि क्यों यहां पर लोग गुस्सा थे, क्यों लोग आंदोलन पर उतारू थे। तो उसका कारण था कि भाई फ्रांस में महंगाई बहुत हो गई थी, वहां पर लोग पावरोटी खरीद नहीं पा रहे थे, पावरोटी यानी कि ब्रेड नहीं खरीद पा रहे थे। अब जैसे यहां पर हम लोग अपने भोजन में चावल खाते हैं, गेहूं का रोटी खाते हैं सुबह में, तो यहां पर जो लोग रहते थे फ्रांस में या फिर आज भी रहते हैं, वो रोटी नहीं खाते हैं। वो क्या खाते हैं? ब्रेड खाते हैं। जिस प्रकार से हम लोग ब्रेड यूज करते हैं ना कभी-कभी टेस्टी खाना खाने के लिए, लेकिन वो लोग सुबह शाम उनका मेन भोजन क्या है? ब्रेड है, पाव रोटी। और वो पाव रोटी खरीद कर खाते हैं, पाव रोटी अपने घर में तैयार नहीं करते, ठीक है। तो यहां पर पाव रोटी का कीमत महंगा हो गया था, इस वजह से जनता गुस्सा थी और इस वजह से यहां पर सभी लोग आंदोलन कर रहे थे। और बाद में जब इतिहासकार पूरे इस घटनाक्रम को देखते हैं तो 14 जुलाई की जो घटना है उसको एक लंबी कड़ी का एकमात्र घटना कहते हैं। मतलब, मतलब कहते हैं कि ये जो घटना हुई ना, इसके पहले भी बहुत सारी चीजें हुई थी और इसके बाद तो बहुत सारी चीजें हुई, और उसी सभी घटनाओं को हमें यहां पर पढ़ना है, सिर्फ हमें 14 जुलाई की बात नहीं करनी है। अब यहां पर आगे बढ़ते हैं तो आगे हमारे सामने ये तस्वीर पहले देख लीजिए, बास्तिल के किले को दिखाया गया है ध्वंस होते हुए। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, आगे हमारे सामने टॉपिक क्या है? टॉपिक है पहला, 18वीं सदी के उत्तरार्ध में फ्रांसीसी समाज। यानी कि 18वीं सदी जब हुआ था, 18वीं सदी शुरू हुआ, मतलब एक प्रकार से फ्रांसीसी क्रांति होने से पहले फ्रांस के समाज की क्या स्थिति थी, कौन लोग दुखी थे, कौन लोग खुश थे, किनको टैक्स देना था, किनको नहीं देना था, किनको क्या परेशानी थी, समाज में क्या दिक्कत थी, क्या अच्छा था, सब चीजें हमें समझना है। तब हमें अच्छी तरीके से समझ में आएगा कि फ्रांस की जनता, फ्रांस के लोग आंदोलन करना क्यों चाहते थे, उनको क्या तकलीफ थी, क्या परेशानी थी। सबसे पहले अगर हम राजा की बात करें तो जब फ्रांसीसी क्रांति हुई थी उस समय में बूर्बो राजवंश का शासन था। मतलब फ्रांस पर जो राजघराना था, राजवंश था, वो था बूर्बो राजवंश। और सत्रह सौ नवासी में क्रांति क्रांति के समय लुई सोलहवां फ्रांस का राजा हुआ करता था। और ये लुई सोलहवां राजा बना था सत्रह सौ चौहत्तर में। और जब सत्रह सौ चौहत्तर में ये राजा बना था तब इसकी उम्र मात्र 20 साल थी। और इसकी जो रानी थी, यानी जिस महिला से इसका शादी हुआ था, उसका नाम क्या था? मेरी एंटोनेट था। मतलब कि फ्रांस का राजा कौन? लुई सोलहवां। रानी कौन? मेरी एंटोनेट। कौन सा राजवंश? बुर्बो राजवंश। लुई सोलहवां राजा कब बना? सत्रह सौ चौहत्तर में राजा बना। जब राजा बना उम्र कितनी? 20 साल। तो दोनों के तस्वीर को आप जरा सा देख लीजिए। यह है आपका लुई सोलहवां, जिसको कि एक प्रकार से आप समझ सकते हैं कि यह राजा था उस समय, सत्रह सौ चौहत्तर में बना और फ्रांसीसी क्रांति के समय तक राजा था। इसके बाद बात करें तो ये मैरी एंटोनेट थी, जो कि महारानी थी, रानी थी, जो लुई सोलहवां था उसकी पत्नी थी। और ये जो महिला थी ये थी आपको ऑस्ट्रिया साम्राज्य का की राजकुमारी। मतलब यहां पर ऑस्ट्रिया साम्राज्य की ये राजकुमारी थी। आज तो ऑस्ट्रिया देश है, लेकिन उस समय में बहुत ताकतवर और बहुत बड़ा साम्राज्य हुआ करता था। वहां की ये राजकुमारी थी और यहां पर फ्रांस की ये रानी आकर बनी थी। अब यहां पर बात करें तो यहां पर एक बात जो स्थिति है, मतलब कि फ्रांस की स्थिति क्या थी, उस पर जरा सा गौर करते हैं। तो यहां पर कहता है कि राज्यारोहण के समय उसने राजकोष खाली पाया। जब यह राजा बना तो राजा बनते ही जब इसने अपना खजाना देखा तो इसको पता चला कि भाई खजाना में पैसा ही नहीं है, पूरा खजाना खाली है। अब खजाना खाली क्यों है? खजाना खाली इसलिए है क्योंकि जो फ्रांस है वो लंबे समय तक युद्ध में उलझा हुआ था, काफी युद्ध फ्रांस फ्रांस ने लड़े थे। और इसके अलावा वर्साय में जो महल था फ्रांस का, उसका एक प्रकार से शानो शौकत भी बनाकर रखना था। भाई राजा था, राजा का महल है तो शानो शौकत भी बना रहना चाहिए। उस प्रकार से एकदम एकदम ठाट बाट से जीना है, ठाट बाट से एकदम दिखाना है, सब चीज होना चाहिए। उस तरीके के फिजूल खर्ची की वजह से भी बहुत ज्यादा पैसा बर्बाद होता था। और साथ में यहां पर युद्ध जो लड़े गए थे उसकी वजह से यहां पर खजाना एक प्रकार से खाली हो चुका था फ्रांस का।
अब यहां पर कारण क्या था? कारण यह था कि लुई सोलहवें के शासनकाल में फ्रांस ने अमेरिका के तेरह उपनिवेशों को साझा शत्रु ब्रिटेन से आजाद कराने में सहायता दी थी। अब यहां पर क्या हुआ, यहां पर एक चीज आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड समझना होगा। बैकग्राउंड क्या समझना होगा? बैकग्राउंड यह समझना होगा कि देखिए यहां पर यह है फ्रांस, और फ्रांस के बिल्कुल बगल में यहां पर आपका कौन सा देश है? यहां पर आपका देश है यूनाइटेड किंगडम, यानी कि जिसको कि ब्रिटेन हम कहते हैं। तो ब्रिटेन और फ्रांस में झगड़ा चलता था, ये दोनों में बहुत युद्ध होते थे। आज भले ही दोस्त हो गए हैं, लेकिन पहले इन लोग में बहुत युद्ध चलता था। तो ब्रिटेन जो है वो अमेरिका के ऊपर कब्जा करके बैठा हुआ था, गुलाम बनाकर। अमेरिका कौन सा अमेरिका? वही अमेरिका जिसकी हम बात कर रहे हैं। यहां पर अमेरिका गुलाम बना के बैठा हुआ था ब्रिटेन। तो यहां पर ब्रिटेन से इनको आजादी दिलाने के लिए जो फ्रांस था उसने मदद की थी, युद्ध में मदद की थी। इसमें भी बहुत पैसा फ्रांस का वेस्ट हुआ था। इसके अलावा फ्रांस जो है वो इंग्लैंड से और भी देशों से बहुत युद्ध लड़ता था, उसमें भी बहुत पैसा वेस्ट हुआ था। अब यहां पर क्या हुआ कि जब इसने लुई सोलहवें के शासनकाल में फ्रांस ने अमेरिका की मदद की, तो उसकी वजह से क्या हुआ, इस युद्ध के चलते फ्रांस पर 10 अरब लिवरे का कर्ज हो गया। 10 अरब से भी ज्यादा कर्ज हो गया, 10 अरब लिवरे। अब जैसे हमारे देश में रुपया चलता है, रुपया हम लोग इस्तेमाल करते हैं, वैसे ही फ्रांस में उस समय में लीवरे चलता था। आपने डॉलर सुना होगा, यूरो सुना होगा। आज के समय में तो फ्रांस में यूरो चलता है, लेकिन उस समय में लीवरे चलता था। ठीक है, 10 लीवरे से भी ज्यादा का कर्ज था और इसके साथ ही पहले से ही 2 अरब लीवरे का बोझ चढ़ा हुआ था। मतलब कि इसके राजा बनने से पहले ही 2 अरब लीवरे का कर्ज था, और ये जब राजा बना ब्रिटेन के खिलाफ अमेरिका को आजाद कराने में मदद कर दिया, तो 10 अरब लीवरे का अलग से कर्ज चढ़ गया। मतलब एक तो पूरा खजाना खाली है और ऊपर से आप कर्जा लेके युद्ध लड़ रहे हैं, कर्जा लेके अपना शानो शौकत बनाकर बैठे हुए हैं, सब चीज कर रहे हैं, कैसे? कर्जा लेकर। मतलब स्थिति बहुत खराब थी यहां पर पूरे फ्रांस के सरकार की। फ्रांस के सरकार के पास कोई पैसा वैसा था नहीं। अब यहां पर परेशानी क्या बढ़ गई? परेशानी यह हो गई कि जिन लोगों ने सरकार को कर्ज दिया था, वहां पर इन लोगों को एक प्रकार से अब यह लगा कि अब हम लोग को जो कर्ज है वो ज्यादा कीमत पर चाहिए, मतलब कि कर्ज जो देंगे उस पर ब्याज ज्यादा चाहिए। तो इन लोगों ने 10% का ब्याज मांगना शुरू कर दिया। बोला कि अब अगर कर्जा चाहिए तो आप लोग 10% सालाना का ब्याज दीजिए हमको। अब बोलेगा सर इस समय इन लोगों ने कैसा क्यों किया? उसका देखिए कारण होता है कि जैसे अगर आपके पास बहुत गिरवी रखने को कुछ होता है तो आपको कर्जा सस्ता मिलता है, लेकिन आपके पास गिरवी रखने को कुछ नहीं है तो आपको कर्जा महंगा मिलता है। वैसे ही देश के साथ भी होता है, हमारा देश भी कर्ज लेता है, दुनिया के सारे देश कर्ज लेते हैं। तो वहां पर अगर किसी देश की स्थिति अच्छी है, सरकार के पास पैसा बहुत है, सरकार बहुत अच्छे से काम कर रही है, लोग टैक्स देते हैं, सब चीज है, तो भाई जो कर्जा दे रहा है उसको पता है कि सरकार हमको पैसा वापस आसानी से कर देगा।
लेकिन यहाँ पर क्या था, सरकार के पास पैसा नहीं है, पूरा खजाना खाली है, सरकार के ऊपर पहले से कर्जा है, और इसको कर्जा देंगे तो ये दे पाएगा कि नहीं दे पाएगा ये भी पता नहीं है। तो यहाँ पर लोगों ने क्या किया, कर्जा का जो ब्याज था उसको बढ़ा दिया। अब इस वजह से जो फ्रांसीसी सरकार थी वहाँ पर उसका जो बजट होता था उसमें से बहुत बड़ा हिस्सा कर्ज को चुकाने में जा रहा था। मतलब कर्ज चुकाने में अब बर्बाद हो रहा था बहुत सारा हिस्सा। अपने नियमित खर्चों जैसे सेना के रखरखाव, राज दरबार, सरकारी कार्यालयों या विश्वविद्यालयों को चलाने के लिए फ्रांसीसी सरकार करों में वृद्धि के लिए बाध्य हो गई और यह कदम भी नाकाफी था। अब यहाँ पर इतना ज्यादा पैसा का दिक्कत था फ्रांसीसी सरकार के पास, तो यहाँ पर अपना नॉर्मल काम करने के लिए, जैसे कि सरकार चलाने के लिए, राज दरबार चलाने के लिए, विश्वविद्यालय चलाने के लिए, सेना के लोगों को वेतन देने के लिए भी सरकार को पैसा जुटाना पड़ रहा था। पैसा कहाँ से आएगा भाई? तो पैसा आएगा जनता से टैक्स लेके। जनता से टैक्स ले रही थी सरकार, और क्योंकि पहले से कर्जा था तो बहुत सारा पैसा कर्जा का ब्याज चुकाने में चला जा रहा था, सरकार के पास कुछ बचिए नहीं रहा था। यह बहुत बड़ा दिक्कत था। अब यहाँ पर, यहाँ पर सरकार को क्या था, अब टैक्स बढ़ाना था। क्यों भाई? क्योंकि जनता से हम ज्यादा टैक्स लेंगे तभी तो जाके हम यहाँ पर ज्यादा खर्चा करने पाएँगे, ज्यादा अपना काम चलाने पाएँगे। लेकिन यहाँ पर फ्रांस में एक समस्या थी। समस्या क्या थी कि यहाँ पर सरकार जो थी, राजा जो था, वो अपनी मर्जी से टैक्स का रेट नहीं बढ़ा सकता था, अपने हिसाब से जैसा चाहे वैसा टैक्स नहीं बढ़ा सकता था। उसके लिए यहाँ पर फ्रांस में एक सभा होती थी जिसको कि स्टेट जनरल के नाम से जाना जाता था, और उस सभा की मंजूरी के बाद ही फ्रांस में टैक्स का रेट बढ़ाया जा सकता था। तो यहाँ पर इसके लिए आपको यह समझना होगा कि 18वीं सदी में जो फ्रांसीसी समाज था, पूरा फ्रांस था, वो तीन स्टेट में बटा हुआ था या फिर तीन वर्गों में बटा हुआ था। अब ये तीन वर्ग कौन थे ये आपको जरा सा समझना है। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो यहाँ पर आपको ये चार्ट के जरिए समझाया गया है तीन वर्ग कौन थे, तीन स्टेट कौन थे। अब यहाँ पर यह तस्वीर अगर आप सही से आपको दिख रहा है तो यहाँ पर सबसे जो पहला वर्ग है, पहला वर्ग कौन सा है, यह है पादरी वर्ग। प्रथम वर्ग यानी प्रथम स्टेट के जो लोग हैं ये कौन है, पादरी हैं। जितने भी चर्च वगैरह के जो पादरी हो गए उनकी बात करता है। दूसरे वर्ग में कौन से लोग आ जाते हैं, तो दूसरे वर्ग में कुलीन लोग आ जाते हैं। अब भैया ये कुलीन लोग कौन होते हैं भाई? कुलीन लोग मतलब कि जैसे राजा के जितने भी सिपह सलार हो गए, मंत्री हो गए, विधायक जैसे लोग हो गए, आज के आज अगर हम भारत में देखें तो जैसे आईएएस अफसर हो गए या फिर आपको जो भी विधायक वगैरह हो गए, इस तरीके के जो पावरफुल लोग वो उस समय के थे वो आपको कुलीन वर्ग में आ जाते थे। और फिर आपके उसके बाद आता था तीसरा स्टेट, तीसरा स्टेट, तीसरा वर्ग, इसमें कौन आता था भाई? इन दोनों को छोड़कर देश में जितने भी लोग हैं सब आपको तीसरे स्टेट में आ जाते थे।
चाहे वो बड़ा व्यवसायी हो, व्यापारी हो, अदालती का कर्मचारी हो, वकील हो, किसान हो, कारीगर हो, छोटा किसान हो, भूमिहीन मजदूर हो, नौकर हो, कोई भी हो, ये सब लोग तीसरे स्टेट में आ जाते थे। तो तीन स्टेट हो गए। प्रथम स्टेट कौन हो गया? पादरी, जितने भी पादरी थे वो सारे हो गए। दूसरे स्टेट में कौन हो गया? कुलीन लोग हो गए, मतलब कि जो राजा के मंत्री वगैरह या फिर अधिकारी वगैरह जितने बड़े-बड़े थे वो लोग आ गए। और तीसरे स्टेट में देश के बाकी सारे लोग। तो तीन स्टेट यानी कि तीन वर्गों में फ्रांस का समाज क्रांति से पहले बटा हुआ था, फ्रांसीसी क्रांति से पहले। अब यहां पर आगे क्या कहता है? आगे कहता है कि वर्गों में विभाजित फ्रांसीसी समाज मध्यकालीन सामंती व्यवस्था का अंग था। प्राचीन राजतंत्र पद का प्रयोग सामान्यतः सत्रह सौ नवासी से पहले के फ्रांसीसी समाज एवं संस्थाओं के लिए होता है। तो यहां पर जब भी आपको अध्याय में प्राचीन राजतंत्र शब्द मिले या फिर कहीं भी आप पढ़िए प्राचीन राजतंत्र, तो आपको यह समझना चाहिए कि सत्रह सौ नवासी से पहले जो फ्रांस में सत्ता का एक रूप था, यानी सरकार का एक व्यवस्था था, उस पूरे व्यवस्था के लिए यह शब्द प्रयोग किया जाता है। मतलब राजा होगा, फिर प्रथम वर्ग होगा, द्वितीय वर्ग होगा, तृतीय वर्ग होगा, प्रथम वर्ग में पादरी होंगे, द्वितीय वर्ग में कुलीन लोग होंगे। ये सारी व्यवस्था जो है इसको हम प्राचीन राजतंत्र शब्द से संबोधित करते हैं। ठीक है। अब यहां पर आगे यही चीज कहता है जो मैंने आपको बताया कि चित्र दो फ्रांसीसी समाज की वर्ग व्यवस्था को दर्शाता है। क्या है वर्ग व्यवस्था भाई? प्रथम स्टेट, द्वितीय स्टेट और तृतीय स्टेट, तीन स्टेट होंगे। प्रथम में पादरी होंगे, जितने भी चर्च हैं या फिर चर्च में जो पादरी हैं वो आपको प्रथम स्टेट हो गए। द्वितीय स्टेट में जितने भी कुलीन लोग हैं ये सारे कुलीन लोग आ गए, यानी कि जो एरिस्टोक्रेसी के लोग हैं, मतलब जो बड़े-बड़े अधिकारी लोग हैं, मंत्री लोग हैं, विधायक लोग हैं, इस प्रकार के लोग जो हो गए वो लोग आ गए। फिर आपको आता है तृतीय स्टेट जिसमें कि आम जनमानस आता है, जितने भी व्यापारी हो गए, कर्मचारी हो गए, कारीगर हो गए, खेतीहर हो गए, किसान हो गए, सभी लोग जो आ जाते हैं वो कहां आते हैं? तृतीय स्टेट में आते हैं। तीन स्टेट कौन-कौन सी थी, किस प्रकार से थी, कैसा विभाजन था, यह आपने समझ लिया। अब यहां पर कुछ चीजें आपको और जाननी है इन स्टेटों के बारे में। तो यहां पर कहता कि पूरी आबादी में लगभग 90% किसान थे। कितने किसान थे पूरी आबादी में? 90% किसान थे फ्रांस में। लेकिन जमीन के मालिक किसानों की संख्या बहुत कम थी। मतलब जो भी किसान थे वो बस खेती करते थे, वो उस जमीन के मालिक नहीं होते थे। और यहां पर एक चीज कहता है कि लगभग 60% जमीन पर कुलीनों, चर्च और तीसरे, तीसरे स्टेट के अमीरों का अधिकार था।
मतलब यहां पर जो भी फ्रांस में व्यवस्था थी उसमें जितने भी जमीन थी पूरे फ्रांस की खेती की जमीन, उसमें से 60% जमीन पर किसका कब्जा था? कुलीनों का कब्जा था, चर्च का कब्जा था और तीसरे स्टेट के अमीर लोगों का कब्जा था। अब यहां पर बोलेगा सर तीसरे स्टेट के अमीर मतलब, मतलब जैसे व्यापारी हो गए, कर्मचारी हो गए, बड़े-बड़े किसान लोग हो गए, जमींदार जैसे वो लोग हो गए। मतलब ये लोग, ये लोग मतलब चर्च भी बोलेगा सर चर्च, चर्च, जी हाँ चर्च, चर्च भी जमीन की मालिकिन हुआ करती थी, मतलब मालिक हुआ करता था। बहुत सारा जमीन जो था वो चर्च के नाम पर होता था, बहुत सारा जमीन कुलीन वर्ग के लोग रखते थे, बहुत सारे जमीन जो होते थे तृतीय स्टेट के आपको बड़े अमीर लोग रखते थे। तो ये एक प्रकार से स्थिति थी फ्रांस की। अब यहां पर आगे बढ़े तो आगे यहां पर क्या कहता है, आगे यहां पर कहता है कि प्रथम दो स्टेट कुलीन वर्ग और पादरी वर्ग के लोगों को कुछ विशेषाधिकार जन्मना प्राप्त थे। यानी जो प्रथम दो स्टेट थे, कुलीन वर्ग और साथ में पादरी वर्ग, इनको कुछ विशेषाधिकार प्राप्त थे। विशेषाधिकार मतलब क्या? स्पेशल प्रिविलेज कि भाई तुम जो हो, तुम जब भी आओगे तो मैं तुमको कुर्सी पर बैठाऊंगा, तुमको टैक्स नहीं देना है, जब भी आओगे मैं सलाम करूंगा। इस प्रकार के कुछ स्पेशल ट्रीटमेंट, स्पेशल प्रिविलेज की बात हो रही है। अब भैया क्या विशेषाधिकार थे? कुछ जो इंपॉर्टेंट हैं, कुछ महत्वपूर्ण जो हैं वो यहां पर बताए गए हैं। जैसे राज्य को दिए जाने वाले करों से छूट, मतलब क्या? मतलब अगर आप पादरी हैं तो आपको टैक्स नहीं देना है सरकार को, अगर आप चर्च चलाते हैं तो आप सरकार को टैक्स नहीं दीजिएगा, अगर आप मंत्री हैं तो सरकार को आप टैक्स नहीं दीजिएगा, आप जमींदार हैं तो सरकार को टैक्स नहीं दीजिएगा, या फिर आप बड़े अधिकारी हैं तो आप सरकार को टैक्स नहीं देंगे। टैक्स कौन देगा? तीसरे वर्ग के लोग देंगे, यानी जो व्यापारी हो गया, किसान हो गया, कारीगर हो गया, ये सारे लोग क्या करेंगे? सरकार को टैक्स देंगे। ठीक है। आगे कुलीन वर्ग को अन्य कुछ सामंती विशेषाधिकार भी हासिल थे। सामंती विशेषाधिकार मतलब कि एक प्रकार से जो सिस्टम होता है जमींदार इस सब वाला सिस्टम, उस प्रकार की विशेषाधिकार की बात कर रहा है। जैसे वह किसानों से सामंती कर वसूल सकते थे, मतलब, मतलब कि जैसे जमींदार है, मान लीजिए आज तो नहीं होते हैं जमींदार, लेकिन जिस समय अंग्रेजों का जमाना था उस समय जमींदार होते थे। अब उस समय क्या होता था कि आप कुछ पैसा तो टैक्स दे रहे हैं सरकार को, लेकिन जो जमींदार है वो भी आपसे अपना टैक्स कुछ ले सकता था। उसी प्रकार से यहां पर जो कोई इलाके में चर्च है, वो चर्च जो था वो जनता से टैक्स ले लेता था, जो जमींदार होता था वो भी अपना टैक्स ले लेता था। इस प्रकार से सामंती कर ये लोग वसूल लेते थे। किसान अपने स्वामी की सेवा, स्वामी के घर एवं खेतों में काम करना, सैन्य सेवा देना एवं सड़कों के निर्माण में सहयोग आदि करने के लिए बाध्य थे। जितने भी किसान थे, अब क्योंकि जमीन के मालिक नहीं थे किसान, तो किसान जो थे उनकी यह मजबूरी थी कि जब भी उनका मालिक यानी उनका बॉस जो कि एक कुलीन वर्ग का था, अगर जब भी उनको बुलाए तो वो क्या करेगा, उनके खेतों में जाकर काम करेगा बिना पैसे का। जब भी सेना में सैनिकों की जरूरत होगी तो वो सेना में भी जाकर काम करेगा। जब भी सड़क बनाना होगा तो सड़कों बनाने में भी जा, जाकर काम करेगा। तो ये सारे जो लोग थे एक प्रकार से क्या करते थे, एक प्रकार से काम करते थे। किनके लिए? प्रथम और द्वितीय स्टेट के लोगों के लिए। मतलब जिस प्रकार से जैसे जरूरत होती थी इनको इस्तेमाल किया जाता था। अब यहां पर आगे कहता है कि चर्च भी किसानों से करों का एक हिस्सा ताइद, जिसको कि टिथ धार्मिक कर के रूप में वसूलता था। अब यहां पर देखिए, जो आपको ती, तीसरे स्टेट के लोग हैं वही सिर्फ टैक्स दे रहे हैं किसको, सरकार को। वही सिर्फ टैक्स दे रहे हैं सामंती कर, सामंतों को। इसके अलावा वो भी और भी टैक्स दे रहे हैं किसको, चर्च को। तो अब बताइए, खाली टैक्स भर रहे हैं और टैक्स लेने वाले चार लोग हैं। तो यहां पर देखिए, यहां पर एक शब्द आता है ताइद, टाइद। अब ये टाइद जो शब्द है क्या होता है भाई, ये एक प्रकार से आपका चर्च के द्वारा लिए जाने वाला धार्मिक कर, ये ध्यान रखिएगा। इसके अलावा यहां पर टाइल नाम का भी एक कर्ज है जो कि एक प्रकार से लिया जाता था। अब यहां पर टाइल और ताइद के बारे में आपको बताया गया है। टाइद क्या है, चर्च द्वारा वसूल किए जाने वाला कर। यह कर कृषि उपज के दसवें हिस्से के बराबर होता था। मतलब कि जितना भी आपका खेती हुआ उसमें से दसवां हिस्सा जाकर आप क्या कीजिए, चर्च के पास जमा कर दीजिए, वो आपका टैक्स हो गया। कौन सा टैक्स, ताइद हो गया। इसी प्रकार से टाइल जो कि सरकार लेती थी सीधे सीधे टैक्स, वो टाइल भी आपको जाकर क्या करना है, जमा करना है। इसके अलावा यहां पर क्या होते थे, इसके अलावा जो आपके जो सामंत होते थे वो भी अपना सामंती कर, सामंती टैक्स लेते थे। अब इसके अलावा यहां पर और भी बातें बताई गई हैं। लीवरे क्या है भाई, लीवरे है यहां पर फ्रांस की मुद्रा जो कि उस समय में इस्तेमाल होती थी, सत्रह सौ चौरानवे में समाप्त कर दी गई थी। स्टेट क्या होता है, क्रांति पूर्व फ्रांसीसी समाज में सत्ता और सामाजिक हैसियत को अभिव्यक्त करने वाली श्रेणी। पादरी वर्ग से हम क्या समझते हैं, पादरी वर्ग मतलब चर्च के विशेष कार्यों को करने वाले व्यक्तियों का समूह। अब पादरी क्या होते हैं आप जानते ही हैं, जो चर्च में बहुत सारे काम करते हैं, सारी चीजें संभालते हैं, उनकी बात यहां पर की जा रही है। ठीक है, अब यहां पर आगे बढ़े तो आगे हमारे सामने क्या कहता है, आगे कहता है कि इसके अलावा अन्य और भी अप्रत्यक्ष कर थे। मतलब ये सारे तो सामने सामने हो गए कि भाई सामंती कर सामंत लेगा, टाइद हमारा चर्च लेगा, टाइल सरकार लेगी, और भी दूसरे टैक्स लिए जाते थे। अप्रत्यक्ष कर नमक और तंबाकू जैसी रोजाना उपभोग की वस्तुओं पर लगाया जाता था। इस प्रकार राज्य के वित्तीय वित्तीय कामकाज का सारा बोझ करों के माध्यम से जनता वहन करती थी।
मतलब क्या हुआ? मतलब कि ये जो सारे टैक्स है कौन ले रहा है भाई? ये सारे टैक्स सरकार ले रही है। इसके अलावा टाइद जो है चर्च ले रहा है, सामंती कर सामंत ले रहा है। तो मतलब पूरा फ्रांस चलाने का जिम्मा किसके ऊपर है? तीसरे स्टेट के लोग लोगों के ऊपर है। यानी जो फ्रांस में सबसे गरीब लोग हैं वही लोग सिर्फ टैक्स दे रहे हैं, वही लोग सारी चीजें कर रहे हैं और वही लोगों के पैसा से पूरा सरकार चल रहा है। और यहां पर यही सबसे बड़ी समस्या हो गई थी। अब यहां पर आगे बढ़ते हैं तो आगे यहां पर एक तस्वीर दिखाई गई है, फ्रांस के उस समय की स्थिति को दिखाई गए है कि भाई यहां पर एक गरीब आदमी है, किसान है, जो कि सामंत के पास आता है। गरीब के पास कुछ नहीं है, उसकी हालत आप देख सकते हैं, फिर भी सामंत उससे एक प्रकार से गिफ्ट या फिर तोहफा लेने के लिए तैयार है कि भाई तुम जो भी लाए हो हमको दे दो, हमारे पास रख के चले जाओ। अब यहां पर आगे हमारे सामने टॉपिक क्या है? टॉपिक है एक दशमलव एक, जीने का संघर्ष। तो अभी तक हमने बात किया कि देखिए किस प्रकार से फ्रांस की सरकार के पास पैसे की कमी थी या फिर फ्रांस में जो समाज था वो वर्गों में बटा हुआ था। लेकिन अब यहां पर हम बात करने वाले हैं इस छोटे से टॉपिक में कि यहां पर जो फ्रांस का समाज था, फ्रांस की जनता थी, उसको एक जो समस्या थी, जो सबसे बड़ी समस्या उसके सामने थी, वो क्या थी। अब यहां पर सिंपली मैं बताऊं तो सिंपली वहां पर फ्रांस की जनता के पास सबसे बड़ी समस्या थी महंगाई की, ज्यादा टैक्स की, उन चीजों की। वो क्यों आई ये जरा सा समझिए। तो कहता है कि फ्रांस की जनसंख्या सन 1715 में 2 करोड़ 30 लाख थी और सन सत्रह सौ नवासी में 2 करोड़ 80 लाख हो गई। मतलब कि जहां पर सन 1715 में कितनी आबादी थी? 2 करोड़ 30 लाख, और सत्रह सौ नवासी में कितनी हो गई? 2 करोड़ 80 लाख। मतलब 50 लाख लोगों की आबादी बढ़ गई फ्रांस में। लेकिन फ्रांस में जो जमीन है, जहां खेती होती है, जो किसान जो खेती करते हैं, वो तो नहीं बढ़ा। फ्रांस में जितना अनाज पहले होता था उतना ही अनाज अभी भी होता था। तो यानी कि क्या हो गया, खाने वाले लोग बढ़ गए लेकिन उगाने वाले या फिर जो खेती है वो नहीं बढ़ी। उसकी वजह से क्या हो गया, अनाज का उत्पादन उतना ही हुआ जितना कि पहले होता था, जिसकी वजह से जो अधिकांश लोग थे जिनका कि मुख्य भोजन पाव रोटी होता था, वो कीमत उसका बढ़ने लगा। अब बोलिएगा सर कीमत क्यों बढ़ने लगा? अभी तुरंत हम लोग बात करेंगे कीमत क्यों बढ़ने लगा। मतलब क्या हुआ, अनाज की कमी हो गई, जितने लोगों को भोजन चाहिए था उतना अनाज उग नहीं रहा था, इसकी वजह से क्या हो गया, कीमत बढ़ने लगा। और अधिकतर जो कामगार थे वो कारखाने में, फैक्ट्रियों में मजदूरी करते थे, और मजदूरों का जो वेतन होता है वो मजदूर खुद से तय नहीं करते, बल्कि मजदूरों का मालिक तय करता है।
अब यहां पर मजदूरों का वेतन जो है मालिक तय करते थे, इसकी वजह से जो मजदूरी थी वो बढ़ नहीं रही थी। मतलब खाने की कीमत का दाम बढ़ रहा है लेकिन लोगों का वेतन नहीं बढ़ रहा है, इसलिए लोगों के सामने संकट है भैया कि अपना घर के बच्चों को अपना भोजन कैसे पूरा करें, अपना खाना कैसे पूरा करें, क्योंकि महंगाई तो बढ़ रही है खाने के सामान की, लेकिन लोगों का वेतन उसके साथ-साथ नहीं बढ़ रहा है। फलस्वरूप क्या हुआ, अमीर गरीब की खाई चौड़ी होती गई। अमीरों के पास पैसा जितना था उतना तो है, ठीक है, लेकिन गरीब जो है और ज्यादा गरीब होने लगा, क्योंकि वो अपने भोजन की जरूरत भी, बेसिक चीज भी पूरा नहीं करने पा रहा था। लेकिन यहां पर एक और परेशानी बढ़ जाती थी। परेशानी यह थी कि कई सालों के बीच में एक साल ऐसा आता था कि फसल खराब हो जाती थी या फिर अकाल हो जाता था या फिर कुछ और परेशानी की वजह से अनाज की खेती ही नहीं होने पाती थी। इस वजह से क्या होता था, इस वजह से यहां पर रोजी रोटी का संकट पैदा हो जाता था और साथ में जीविका संकट पैदा हो जाता था। और यहां पर प्राचीन राजतंत्र के दौरान यानी सत्रह सौ नवासी के पहले जो व्यवस्था थी वहां पर जीविका संकट काफी आम था। वहां नॉर्मल बात था कि वहां पे लोग भूखे मरने की स्थिति में पहुंच गए हैं। क्यों भाई? क्योंकि जनसंख्या बढ़ गई है, फसल खराब हो गई तो अनाज भी नहीं है। मतलब गांव के लोग, शहरों के लोग अगर भूखे मर रहे हैं, सड़कों पर पड़े हुए हैं भूखे, तो वो नॉर्मल बात है। उस समय यह चीज बहुत होता था फ्रांस में, समझ गए। अब यहां पर जीविका संकट आपको शब्द का मतलब बताया गया है। मतलब क्या, ऐसी चरम स्थिति जब जीवित रहने के न्यूनतम साधन भी खतरे में पड़ने लगते हैं। मतलब आपको जिंदा रहने के लिए जो चीजें चाहिए ना वो भी आपको नहीं मिले, मतलब क्या है, जीविका संकट है। फ्रांस के लोग जो थे, आम जनता थी, उनको जीविका संकट हमेशा देखना पड़ता था। हर एक दो साल तीन साल में ऐसा आ जाता था जब लोगों के पास खाने के लिए कुछ नहीं होता था। तो आज आप जब यूरोप को देखते हैं, आज आप फ्रांस को देखते हैं, तो आपको लगता है यार कितना ये लोग डेवलप्ड है, कितना बड़ा देश है, कितना महान देश है। नहीं, वो अब हो गया है। पहले वहां के लोग भूखे रोड पर मरते रहते थे। इंडिया बहुत आगे था उस समय, बहुत विकसित देश था उस समय, मतलब विकसित नहीं था, मतलब इंडिया के लोगों को ये चीजें इतनी, ये चीजों की परेशानी उतनी नहीं होती थी। अब यहां पर यह टॉपिक क्या है, एक दशमलव दो, जीवा जीविका का संकट कैसे उत्पन्न होता है। हमने बात किया कि भाई देखिए फ्रांस में क्या होता था, जीविका संकट हर एक दो साल में आ जाता था। जब भी फसल खराब होता था तब जीविका संकट आ जाता था। लेकिन यह जीविका संकट आता कैसे है, लोग भूखे मरने या फिर भूख की वजह से मरने की स्थिति में पहुंचते कैसे हैं, उसका समझिए।
अब यहां पर क्या होता है, सबसे पहला जो उसका कारण है, सबसे पहला कदम वो क्या है, खराब फसल। मतलब क्या होगा, फसल खराब हो गया तो क्या हो जाएगा, अनाज की कमी हो जाएगी। मैं यहां पर सिर्फ कमी लिख रहा हूं, मतलब समझिए अनाज की कमी हो जाएगी। अनाज की कमी हो जाने की वजह से क्या हो जाता है, अनाज महंगा हो जाता है। अनाज महंगा हो गया। अब अनाज महंगा हो गया तो मतलब क्या हो गया, जो गरीब आदमी है वो अब पाव रोटी नहीं खरीद सकता है, क्योंकि महंगा अनाज देने के लिए उसके पास ज्यादा पैसे नहीं हैं, क्योंकि वो ज्यादा पैसे कमाता नहीं है, क्योंकि उसका मालिक उसका वेतन नहीं बढ़ा रहा है। समझ गए? तो यहां पर गरीब जो है वो अब पाव रोटी नहीं खरीद सकता है, मतलब भोजन नहीं खरीद सकता है। भोजन नहीं खरीदने से क्या होगा, दो चीजें होंगे, या तो भोजन नहीं खाएगा वो, अगर भोजन नहीं खाएगा तो क्या हो जाएगा, शरीर कमजोर हो जाएगा, मतलब कमजोरी हो जाएगी, करी कमजोरी हो जाएगी शरीर में। या फिर कमजोरी नहीं हो, वो भोजन नहीं करके क्या करे, जाकर लड़ाई करे, भोजन लूटना शुरू कर दे, लड़ाई कर दे, दुकानों पर हमला करना शुरू कर दे, तो क्या हो जाएगा, शहर में दंगा हो जाएगा। शहर गांव कहीं भी हो दंगा हो जाएगा। मतलब अगर गरीब व्यक्ति को भोजन नहीं मिले, वो या तो भूखे मरेगा या फिर वो जाकर लड़ाई करेगा, दंगा करेगा। अगर उसको कमजोरी होती तो है तो क्या होगा, एक प्रकार से महामारी होगी। अब महामारी कमजोरी से क्या मतलब भाई? मतलब की बात यहां पर एक और दो व्यक्तियों की नहीं हो रही है, बल्कि पूरे देश की हो रही है। देश में अगर सारे गरीब अगर कमजोर हो जाएंगे तो भाई उनका शरीर का जो क्षमता है बीमारियों से लड़ने का, शरीर के अंदर आपको पता है कि भाई क्षमता होती है कि बीमारी कुछ होता है तो वो खुद से क्या करता है, बाहरी कीटाणु से लड़ने का काम करता है, खुद को बचाने का काम करता है। लेकिन कमजोरी हो जाएगी तो थोड़े ना वो काम करेगा, उसको तुरंत बीमारी हो जाएगी, बहुत बीमारियां फैल जाएंगी, हजारों की लाखों की संख्या में लोग मरने लगेंगे और महामारी हो जाएगी। और महामारी में क्या होगा, ज्यादा मौत होगा। क्या होगा, ज्यादा मौत होगा। ठीक है। उसी प्रकार से अगर शहर में, गांव में, देश में दंगा हो तो दंगा होने पर भी क्या होगा, ज्यादा मौत होगा। तो इस प्रकार से जीविका का संकट कैसे उत्पन्न होता है यह समझिए। समझ गए? तो ये खुद से भर लीजिएगा, खुद का आप एक बार देख लीजिएगा कैसे क्या होता है, ये थोड़ा सा महत्वपूर्ण था। अब आगे हमारे सामने है टॉपिक एक दशमलव तीन। एक दशमलव तीन में यहां पर क्या कहा गया है, उभरते मध्य वर्ग ने विशेषाधिकारों के अंत की कल्पना की।
अब यहां पर तो सबसे पहले ये उभरता मध्य वर्ग क्या है ये समझिए, और उसके बाद ये जो लोग आए इन्होंने कहा कि भाई जो भी विशेषाधिकार दिए गए हैं ना प्रथम और द्वितीय स्टेट को, इसको समाप्त करना चाहिए, समाप्त कर दीजिए, ये इन लोगों का कहना था। अब यहां पर बात यह है, क्या कहता है कि पहले भी कर बढ़ने और अकाल के समय किसान और कामगार विद्रोह कर चुके थे। मतलब जब भी अकाल पड़ता था, जब भी एक प्रकार से परेशानी आती थी, जब भी टैक्स बढ़ाया जाता था, तो उस समय किसान आंदोलन करते थे, कामगार भी आंदोलन करते थे, क्योंकि दोनों को परेशानी होती थी। अकाल आया तो किसान परेशान, महंगाई बढ़ गई तो मजदूर परेशान, कामगार परेशान। लेकिन ये जो लोग थे ना, जो किसान थे, जो कामगार थे, इनका कोई संगठन नहीं था। ये लोग उतने पढ़े लिखे नहीं थे, उतने एक प्रकार से जानकार नहीं थे, इनकी कोई आर्थिक व्यवस्था और सामाजिक व्यवस्था नहीं थी, इनके पास ऐसे कोई साधन और कार्यक्रम नहीं थे कि ये सरकार के ऊपर कोई दबाव डालने पाए या फिर सरकार से अपनी बात मनवाने पाए। अब यहां पर कहता है कि यह जिम्मेदारी तीसरे स्टेट के उन समूहों ने उठाई जो समृद्ध और शिक्षित होकर नए विचारों के संपर्क में आ चुके थे। अब यहां जो उन समूहों मतलब उभरते मध्य वर्ग की बात करता है कि जब देखिए जो जब भी टैक्स बढ़ा, अकाल हुआ, तो किसान और कामगारों का विद्रोह हुआ, लेकिन उन लोगों के पास कोई संगठन नहीं था, ये लोग उतना पढ़े लिखे नहीं थे, तो ये अपनी बात सरकार तक नहीं पहुंचा पाते थे और सरकार के ऊपर दबाव भी नहीं डाल पाते थे। लेकिन यहां पर कहता है कि तीसरे वर्ग में एक नया ग्रुप आया, एक नया लोगों का समूह आया जो कि अब समृद्ध हो चुका था, शिक्षित भी हो चुका था और इसको नए विचार भी इसके पास पहुंच चुके थे। ये लोग जो थे अब यहां पर सरकार के सामने आंदोलन करने का या फिर इन लोगों को हक दिलाने का काम कर रहे थे। अब यहां पर बात है कि ये उभरता मध्य वर्ग कहने का क्या मतलब है। अब यहां पर मतलब यह है कि देखिए, जब 18वीं सदी चल रहा था ना, उस समय में एक नया समूह आया लोगों का, तीसरे स्टेट में ही, प्रथम द्वितीय की बात नहीं हो रही, तीसरे स्टेट में ही कुछ लोग ऐसे थे जो कि समुद्र समुद्र पारीय व्यापार, ऊनी और रेशमी वस्त्रों के उत्पादन, इन चीजों की वजह से काफी पैसा कमाया था। मतलब कि जो व्यापारी लोग थे, अब विदेशों में जाकर जो व्यापार करते थे या फिर बड़े-बड़े जो उद्योगपति व्यापारी थे फ्रांस के, वो भी तीसरे स्टेट में ही आते थे। ये सभी लोग जो थे, ये लोग काफी संपत्ति अर्जित कर चुके थे, इनके पास काफी पैसा आ चुका था व्यापार की वजह से। अब यहां पर कहता है कि ऊनी और रेशमी कपड़ों का या तो निर्यात किया जाता था या साम्राज्य के समृद्ध लोग उसे खरीद लेते थे। ठीक है, तो इसी प्रकार से लोग व्यापार करके, व्यापारी लोग जो थे वो काफी पैसा कमा चुके थे, मतलब समृद्ध हो चुके थे। इसी प्रकार से जो सरकार में आपको दूसरे लोग जो थे, जैसे प्रशासनिक सेवा में काम करने वाले लोग, वकील जैसे नौकरी करने वाले लोग, ये लोग काफी पढ़े लिखे लोग थे।
तो ये भी एक प्रकार के उभरते मध्य वर्ग के ही लोग थे जो कि समृद्ध थे और शिक्षित थे। अब भाई वकील है तो ऐसा थोड़ी ना कि वो भूखे मर रहा है, उसको अच्छा वेतन मिलता है, अच्छा उसके पास पैसा है, वो पढ़ा लिखा है, तो वो एक प्रकार से समृद्ध मध्य वर्ग में आ गया। इसी प्रकार से जो प्रशासनिक सेवा करने वाले लोग हैं वो भी एक प्रकार से अच्छा वेतन कमाते हैं, साथ में ये पढ़े लिखे भी हैं तो ये भी उभरते मध्य वर्ग में आ गए। इसी प्रकार से ये सभी पढ़े लिखे थे और इनका मानना था कि समाज के किसी भी समूह के पास जन्मजा विशेषाधिकार नहीं होना चाहिए। ये जो भी लोग थे, इन सभी लोगों का ऐसा मानना था जो मध्य वर्ग से जुड़े हुए थे कि भाई समाज में किसी के पास जन्मजात अधिकार नहीं होना चाहिए, जैसा कि प्रथम और द्वितीय स्टेट के लोगों को मिला हुआ है। ठीक है, अब यहां पर आगे कहता है कि किसी भी व्यक्ति की सामाजिक हैसियत का आधार उसकी योग्यता होनी चाहिए, ना कि उसका जन्म होना चाहिए। ठीक है, आगे कहता है कि स्वतंत्रता, समान नियमों और समान अवसरों के विचार पर आधारित समाज की यह परिकल्पना जॉन लॉक और ज्यां जॉक रूसो जैसे दार्शनिकों ने प्रस्तुत की थी। अब वो यहां पर समझिए कि ये जो लोग थे, ये लोगों के पास पैसा आ गया, इन लोगों ने पढ़ लिख लिया, लेकिन इनके बीच में यह विचार कहां से आया कि भाई जन्म के आधार पर किसी को अधिकार नहीं मिलना चाहिए, योग्यता के बल पर सबको अधिकार मिलना चाहिए, सामाजिक हैसियत तय होना चाहिए। तो यहां पर यह विचार आया था बहुत सारे क्रांतिकारी विचारकों के लेखन से, जैसे कि यहां पर बताया गया है जॉन लॉक और ज्यां जॉक रूसो जो थे, इन्होंने किताबें लिखी थी, इन्होंने किताबों में अपने विचारों को प्रस्तुत किया था कि भाई समाज ऐसा होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए। और इनके द्वारा किताबें जो लिखी गई थी, ये तो भाई गरीब लोग पढ़ नहीं रहे थे, कारीगर लोग पढ़ नहीं रहे थे, किसान लोग पढ़ नहीं रहे थे, पढ़ रहे थे यहां पर ये मध्य वर्ग के लोग। तो मध्य वर्ग के जो लोग थे, जब इन्होंने इन विचारों को पढ़ा तो इन विचारों को स्वीकार कर लिया, ये विचार काफी पॉपुलर हो गए और ये विचार एक प्रकार से मध्य वर्ग के विचार बन गए। कौन से विचार कि भाई यहां पर आपको विशेषाधिकार नहीं होना चाहिए, योग्यता के आधार पर सामाजिक हैसियत तय होना चाहिए। अब यहां पर आगे कहता है कि एक किताब के बारे में, टू ट्रीटीज ऑफ गवर्नमेंट। अब यह किताब लिखी किसने है? तो यह किताब लिखी गई है जॉन लॉक के द्वारा। अब यहां पर ध्यान रखिएगा, यह क्वेश्चन कौन सा क्वेश्चन है भाई, टू ट्रीटीज ऑफ गवर्नमेंट <coughs> यह लिखी गई है जॉन लॉक के द्वारा, और साथ में यहां पर कहा गया है कि जो राजा के पास निरंकुश अधिकार हैं वो नहीं होना चाहिए। इसी प्रकार से रूसो ने इसी विचार को आगे बढ़ाते हुए कहा कि यहां पर एक प्रकार का सामाजिक अनुबंध होना चाहिए, इसी तरीके से सरकार चलनी चाहिए। मॉन्टेस्क्यू ने किताब लिखी है the spirit of the laws. यहां पर यह भी ध्यान रखिएगा कि यह किताब किसके द्वारा, मॉन्टेस्क्यू के द्वारा लिखी गई है। और इन्होंने अपने किताब में बताया कि जो सरकार है उसके अंदर विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका के बीच सत्ता का विभाजन होना चाहिए। अब ये जो विचार है ना, ये बहुत महत्वपूर्ण है। क्यों महत्वपूर्ण है? क्योंकि आगे चलकर जब संयुक्त राज्य अमेरिका आजाद हुआ तब इसी आधार पर वहां पर सरकार बना, और यहां तक कि आज हमारा जो भारत देश है यहां पर भी इस विचार को फॉलो किया जाता है, जहां पर विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका के बीच सत्ता का विभाजन होता है। मतलब आप अगर आज सिविक्स वगैरह पढ़ेंगे नाइन्थ क्लास टेंथ क्लास में तो आपको ये चीजें देखने को मिलेगी। क्या मिलेगा? विधायिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका तीनों एक दूसरे से अलग हैं, तीनों एक दूसरे के काम में दखल नहीं देती और तीनों एक दूसरे पर क्या करती हैं, निगरानी रखती हैं। तो यह विचार हमारे देश में भी आज हमारे संविधान में भी फॉलो होता है। ठीक है, आगे कहता है कि फ्रांस के राजनीतिक चिंतकों के लिए अमेरिकी संविधान और उसमें दी गई व्यक्तिगत अधिकारों की गारंटी प्रेरणा का एक महत्वपूर्ण स्रोत थी। अब यहां पर जब यहां पर यह किताबें फेमस हुई, यहां पर मॉन्टेस्क्यू ने the spirit of the laws लिखी, तो उसको देखकर अमेरिका में लोगों ने अपनी सरकार बना ली लोकतंत्र के आधार पर। जब अमेरिका में सरकार बन गई तो अमेरिका को देखकर फ्रांस के लोग भी बहुत एक प्रकार से उसको प्रेरणा के रूप में देखने लगे कि यार हम लोग का सरकार बनेगा ना तो वैसा ही बनाएंगे, अमेरिका जैसा बनाएंगे। समझ गए? अब यहां पर आगे देखें तो आगे कहता है कि ये जो दार्शनिकों के विचार थे इन पर कॉफी हाउस में, सैलून में या फिर गोष्ठियों में बहुत ज्यादा बहस हुआ करती थी और पुस्तकों और अखबारों के माध्यम से इनका व्यापक प्रचार प्रसार हुआ करता था। मतलब हर जगह लोग इसका डिस्कशन करने लगे, हर जगह डिबेट होने लगा। जैसे आज भी आप अपने देश में देखें, जो राजनीति होती है उसके बारे में लोग बहस बहुत करते हैं। कहीं पर चाय की दुकान पर आप चले जाएं या फिर कहीं पर आप इंटरनेट पर ही देख ले कितना बहस होता है। तो भाई पहले तो इंटरनेट था नहीं, पहले लोग जहां भी जमा होते थे वहां बहस करते थे। तो पहले लोग जमा हो जाते होते थे कॉफी हाउस में, सैलून में, या फिर जो किताबें लिखते थे किताबों में इनके बारे में लिखा जाता था, या फिर एक प्रकार से अखबार में लोग आपको बहुत बातें लिखकर छापते थे। इन सभी जगहों पर इसका प्रचार होता था। अब यहां पर आगे कहता है कि पुस्तकों और अखबारों को लोगों के बीच जोर जोर से पढ़ा जाता था ताकि अनपढ़ भी उसे समझ सकें। इसी समय लुई सोलहवें द्वारा राज्य के खर्चों को पूरा करने के लिए फिर से कई कर लगाए जाने की खबर से विशेषाधिकार वाली व्यवस्था के विरुद्ध गुस्सा भड़क उठा।
अब यहां पर क्या हुआ, लोगों के बीच ये सारी बातें फैल रही थी कि भाई ऐसा होता है, वैसा होता है, अधिकार नहीं होना चाहिए, समान अधिकार होना चाहिए, बराबर वैल्यू मिलना चाहिए, सब चीजें। बीच में खबर आया कि लुई सोलहवें ने क्या किया है, बोला है कि भाई हम लोग यहां पर टैक्स बढ़ाएंगे। अब टैक्स बढ़ाने का जैसे ही खबर आया और यहां पर जो ये पूरी व्यवस्था थी उसके खिलाफ जो लोगों का गुस्सा था वो एक प्रकार से भड़क उठा, बोले कि नहीं नहीं नहीं, अब की नहीं बढ़ाने देंगे, अब की तो बता देंगे एकदम। इस प्रकार से यहां पर लोगों के बीच में गुस्सा भड़क उठा। अब यहां पर आगे बढ़े तो आगे यहां पर स्रोत है, इसमें छोटी सी कहानी है, छोटी सी बात है कि लोग उस समय लोगों ने क्या देखा, क्या फील किया, दो लोगों की कहानी है, ठीक है। आगे देख सकते हैं, आगे हमारे सामने टॉपिक है टॉपिक दो, जिसका नाम क्या है, क्रांति की शुरुआत। अब यहां पर हम लोग टॉपिक देखेंगे क्रांति की शुरुआत। तो अभी तक हम लोगों ने बात किया कि किस प्रकार से जो फ्रांस की स्थिति थी, मतलब सामाजिक स्थिति कैसी थी, वहां के लोगों की आर्थिक स्थिति कैसी थी, लोग भुखमरी में थे, भूखे मर रहे थे, बहुत चीजें हमने बात की। जब चैप्टर मैंने शुरू किया था तो पहला पैराग्राफ में ही हमने देखा था कि किस प्रकार से जो फ्रांस है वहां की सरकार की हालत कैसी थी। समझ गए कि फ्रांस के सरकार के पास पैसे नहीं थे, खजाना खाली था, राजा टैक्स बढ़ाना चाहता था, लेकिन राजा जो है अपनी मर्जी से टैक्स नहीं बढ़ा सकता था। तो यहां पर यही चीज आगे कहता है कि पिछले भाग में आप देख चुके हैं कि किन कारणों से लुई सोलहवां ने कर बढ़ाने के आदेश दिए थे या फिर कर बढ़ाना चाहता था वो, किन कारण से। तो कारण आपको पता है कि पहला तो सरकार के पास पैसा नहीं, दूसरा सरकार के ऊपर बहुत ज्यादा कर्ज था, तीसरा सरकार जो है अपने खर्चे चलाने में बहुत उसको दिक्कत हो रही थी, उसके अलावा और भी चीजें हमने बात कर ली। अब यहां पर कहता है कि क्या आप सोच सकते हैं कि उसने ऐसा कैसे किया होगा। तो मैंने आपको पिछले टॉपिक में ही बताया था कि भाई देखो, फ्रांस में जो राजा है या फिर सरकार है वो अपनी मर्जी से टैक्स नहीं बढ़ाना, बढ़ा सकता था। यानी कि जो प्राचीन राजतंत्र था, मतलब कि सत्रह सौ नवासी से पहले जो व्यवस्था थी फ्रांस में, वहां पर राजा अपने मन से अपनी मर्जी से टैक्स नहीं बढ़ा सकता था। तो भाई टैक्स बढ़ेगा कैसे, उसके लिए क्या करना होगा? तो यहां पर जो फ्रांसीसी सम्राट था या फिर फ्रांसीसी राजा था, उसको अगर फ्रांस में टैक्स बढ़ाना है तो उसको एक मीटिंग बुलानी होती थी। यह मीटिंग होती थी स्टेट जनरल की, और इसको हिंदी में प्रतिनिधि सभा यहां पर लिखा गया है, लेकिन उसका नाम क्या था, स्टेट जनरल। अब यहां पर होता क्या था, यह जो स्टेट जनरल था यह एक प्रकार की सभा थी जिसमें कि फ्रांसीसी समाज के तीनों जो स्टेट थे, तीनों स्टेट के लोग आते थे, बैठते थे, फिर वोटिंग होता था, फिर वोट के आधार पर तय किया जाता था कि भाई टैक्स बढ़ाया जाएगा कि नहीं बढ़ाया जाएगा। अब यहां पर क्या होता था कि स्टेट जनरल से मंजूरी लेनी होती थी राजा को। स्टेट जनरल एक राजनीतिक संस्था थी, ये सारी चीजें जो एनसीईआरटी में वही बता रहा हूं, ठीक है, जिसमें तीनों स्टेट अपने अपने प्रतिनिधि भेजते थे, लेकिन सम्राट ही यह निर्णय करना था कि इस संस्था की बैठक कब बुलाई जाएगी। समझ गए? मतलब जब भी टैक्स बढ़ाना होता था तब सम्राट अपनी मर्जी से यह सभा बुलाता था। इसके पहले यानी सत्रह सौ नवासी से पहले जो ये सभा बुलाई गई थी ये सोलह सौ चौदह में बुलाई गई थी। तो देख रहे हैं कि कितना ज्यादा साल पहले बुलाया गया था। अब यहां पर क्या था कि भाई यहां पर जो फ्रांसीसी सम्राट था उसको टैक्स बढ़ाना था, सरकार के पास पैसा नहीं है, तो टैक्स बढ़ाने के लिए यह मीटिंग बुलाई गई लुई सोलहवें के द्वारा। कब? पांच मई सत्रह सौ नवासी। पांच मई सत्रह सौ नवासी को यह मीटिंग बुलाई गई थी। अब यहां पर एक बात समझिए कि कई जगहों पर जब आप पढ़ेंगे तो वहां पर आपको यह भी लिखा हुआ मिलेगा कि फ्रांसीसी क्रांति की शुरुआत पांच मई सत्रह सौ नवासी से हुई थी। क्यों? क्योंकि इसी दिन यहां पर बैठक हुआ था जहां से लोग जो थे वो बाहर निकल गए थे और बहुत सारी चीजें हुई थी। लेकिन आपको अगर प्रश्न पूछे तो क्या उत्तर करना है? आपको चौदह जुलाई सत्रह सौ नवासी करना है, ठीक है। अब यहां पर कहता है कि पांच मई सत्रह सौ नवासी को नए करों के प्रस्ताव के अनुमोदन के लिए स्टेट जनरल की बैठक बुलाई। मतलब कि जो नया टैक्स बढ़ाना है कि हाँ भैया पहले दस परसेंट लेते थे अब पंद्रह परसेंट टैक्स लेंगे, चलो इसको पास कर दो। पास करने के लिए स्टेट जनरल की मीटिंग बुलाई गई। कब बुलाई गई? पांच मई सत्रह सौ नवासी को, ठीक है। अब यहां पर यह मीटिंग कहां बुलाई गई थी? तो यह मीटिंग बुलाई गई थी वर्साय के एक आलीशान भवन में। मतलब वर्साय, वर्साय आप जानते हैं जगह है, तो वहां पर एक आलीशान भवन में मीटिंग बुलाई गई थी। अब यहां पर जो व्यवस्था थी, इस व्यवस्था में क्या था कि जो प्रथम स्टेट था यानी पादरी वर्ग था उसके तीन सौ प्रतिनिधि आए। कितने? तीन सौ। इसी प्रकार से जो कुलीन वर्ग था, कुलीन वर्ग के भी तीन सौ प्रतिनिधि आए। और इसके बाद जो यहां पर जो तीसरा स्टेट था उसके छह सौ प्रतिनिधि आए कुल मिलाकर। समझ गए? तो यहां पर जो प्रथम स्टेट के तीन सौ प्रतिनिधि आए उनको, और साथ में जो तीन सौ प्रतिनिधि आए दूसरे स्टेट के, इनको सामने सामने कतारों में बैठाया गया। मतलब कुर्सी लगाकर एक तरफ प्रथम स्टेट और दूसरी तरफ द्वितीय स्टेट के लोग सामने सामने बैठे। लेकिन जो तीसरे स्टेट के लोग थे, जो कि एक प्रकार से नॉर्मल आम जनता के लोग थे, उन लोगों को इन दोनों कतारों के पीछे खड़ा कर दिया गया, एक तरफ इधर और एक तरफ इधर। तो इस प्रकार से इन सभी लोगों के बैठने की व्यवस्था की गई थी। अब यहां पर यह जो पूरा मीटिंग बुलाया गया था, स्टेट जनरल बुलाया गया था, यहां पर किसानों की आने की अनुमति नहीं थी।
साथ में औरतें यहाँ नहीं आ सकती थी, कारीगर नहीं आ सकते थे। इस वजह से तीसरे स्टेट में जो पढ़े लिखे लोग थे, समृद्ध और शिक्षित वर्ग के लोग थे, जिसके बारे में हम पहले बात कर चुके हैं, मध्य वर्ग के लोग, ये लोग यहाँ पर तीसरे स्टेट का के प्रतिनिधि के रूप में बनकर आए। लेकिन यहाँ पर ये लोग आए, लेकिन ये चाहते थे कि भाई पूरी जो जनता है, आम जनता तीसरे स्टेट की, उसकी क्या मांगे हैं, क्या चाह है, उसके हिसाब से यहाँ पर हम लोग बात करें। तो इसके लिए इन्होंने करीब चालीस हजार पत्रों के जरिए लोगों की राय जानी कि भाई लोग क्या चाहते हैं, क्या सरकार से चाहते हैं, क्या होना चाहिए। तो चालीस हजार पत्रों के माध्यम से जो यहाँ पर किसान, औरतें, कारीगर, इस तरीके के लोग थे, इनकी शिकायतें एवं मांगों की सूची बनाई। पूरा लिस्ट बनाकर गए थे स्टेट जनरल में कि इस बार तो हक ले लेना है, अपनी बात वहाँ पर रख देनी है। अब यहाँ पर आगे बढ़ें तो आगे यहाँ पर क्या होता है कि जो स्टेट जनरल का नियम था, मतलब क्या नियम भाई, कि वहाँ वोटिंग कैसे होगा, कैसे यहाँ वहाँ पर तय होगा कि नया टैक्स लागू करना है कि नहीं करना है। तो वहाँ पर यह नियम था कि भाई प्रत्येक वर्ग को एक अधिकार मिलेगा, एक मत मिलेगा। मतलब प्रथम जो वर्ग है उसमें 300 लोग हैं, लेकिन 300 लोग मिलकर एक वोट देंगे। इसी प्रकार से जो दूसरा स्टेट है उसके भी 300 लोग मिलकर एक वोट देंगे। उसी प्रकार से जो तीसरे वर्ग के 600 लोग हैं तो 600 लोग मिलकर एक वोट देंगे। मतलब कुल मिलाकर तीन वोट पड़ेंगे तीनों स्टेट का, और दो वोट जिसका हो गया उसका बात मान लिया जाएगा और टैक्स को पास कर दिया जाएगा, टैक्स को लागू कर दिया जाएगा। अब यहाँ पर यह जरा सा सोचिए कि भाई यहाँ पर यह जो व्यवस्था है इसमें तीन स्टेट हैं और तीनों के पास एक एक वोट है। अब राजा चाहता है कि भाई टैक्स बढ़ाया जाए, तो प्रथम स्टेट किस चीज में वोट करेगा, क्या बोलेगा, टैक्स बढ़ाया जाए कि नहीं बढ़ाया जाए? प्रथम स्टेट को क्या फर्क पड़ता है, वो बोल देगा ठीक है बढ़ा दो। क्यों? क्योंकि प्रथम स्टेट को टैक्स देना ही नहीं है। इसी प्रकार से जो दूसरा स्टेट है, दूसरा स्टेट भी क्या बोलेगा, टैक्स बढ़ाया जाए कि नहीं बढ़ाया जाए? दूसरा स्टेट भी बोलेगा बढ़ा दो। क्यों? क्योंकि दूसरे स्टेट को भी कोई फर्क नहीं पड़ता है टैक्स बढ़ता है या फिर नहीं बढ़ता है। परेशानी तो तीसरे स्टेट को थी कि भाई हमारे ऊपर बोझ आएगा, हमको टैक्स भरना है, हमको दिक्कत होगा। इसलिए यहाँ पर यह व्यवस्था जो थी, यह व्यवस्था तीसरे स्टेट के प्रतिनिधियों को पसंद नहीं आ रही थी। प्रथम स्टेट, द्वितीय स्टेट, राजा, किसी को कोई फर्क नहीं था। क्यों? क्योंकि उनकी बात तो मान ली जाएगी, उनको कोई दिक्कत नहीं है, कोई फर्क नहीं है। जब यह चीज यहाँ पर देखा गया तो यहाँ पर तीसरे स्टेट के जो प्रतिनिधि थे, इन्होंने कहा कि नहीं, ऐसे हम लोग वोटिंग स्वीकार नहीं करेंगे, यह व्यवस्था नहीं चलेगी, क्योंकि इससे हमारा नुकसान है, इससे आप लोग सब मिलकर क्या करिएगा, टैक्स हम लोग के ऊपर लागू कर दीजिएगा और हम लोग को परेशानी होगा। तो यहाँ पर तीसरे स्टेट के प्रतिनिधियों ने अब मांग रखा कि अब जो वोटिंग होगा वो इस प्रकार से वोटिंग नहीं होगा, बल्कि यहाँ पर वोटिंग करने के लिए क्या किया जाएगा कि प्रत्येक सदस्य को एक मत देने का अधिकार दिया जाएगा। मतलब यहाँ पर जो 300 लोग आए हैं प्रथम स्टेट के, वो हर एक व्यक्ति एक एक वोट देगा। 300 वोट प्रथम स्टेट से, फिर दूसरे स्टेट से भी 300 लोग आए हैं, ये लोगों का भी 300 वोट, और जो तृतीय स्टेट के 600 लोग आए हैं ना, वो लोग मिलकर 600 वोट करेंगे। तो इस प्रकार से वोट डालने की बात यहाँ पर तीसरे स्टेट के प्रतिनिधियों ने की। अब ये बात इनको दिमाग में कहाँ से आया था कि इस प्रकार से वोटिंग होना चाहिए? तो ये वोटिंग के लिए ये जो पूरा व्यवस्था था, ये इन्होंने रूसो के किताब द सोशल कॉन्ट्रैक्ट में पढ़ी थी। वहाँ पर इस तरीके के विचार रखे गए थे, जहाँ से तीसरे स्टेट के लोग प्रभावित हुए थे। अब जब यहाँ पर सम्राट ने यह बात सुनी, ये मांग सुनी, तो सम्राट ने कहा कि नहीं, ऐसा कुछ नहीं होगा, जैसे पहले वोटिंग होता था वैसा ही होगा, हर एक वर्ग को एक एक वोट मिलेगा, आप लोग वोट मारना है मारिए, नहीं मारना है जाइए घर। तो यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर इस प्रस्ताव को अस्वीकार कर दिया गया। तो तीसरे स्टेट के जितने भी प्रतिनिधि थे वो विरोध जताते हुए सभा से बाहर चले गए। वो लोग बोले कि जब भैया हम लोग की बात सुनी ही नहीं जाएगी, हम लोगों का ख्याल रखा ही नहीं जाएगा, तो यहाँ बैठकर हम लोग क्या करेंगे? फिर यहाँ रहने का मतलब है कि सरकार द्वारा लागू किए गए टैक्स को मान लेना। तो सब लोग जितने भी थे, जितने भी प्रतिनिधि थे तीसरे स्टेट के, वो सभी इस, इस स्टेट जनरल को छोड़कर बाहर चले गए, यहाँ पर बाहर आ गए। अब यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर ये सभी लोग बाहर तो आए, बाहर आने पर इन लोगों का यह मानना था और यह कहना था कि ये जो 600 प्रतिनिधि हैं जो कि तीसरे स्टेट से आते हैं, ये पूरे फ्रांसीसी राष्ट्र का एक प्रकार से प्रवक्ता है। मतलब कि पूरे फ्रांस की जो जनता है सबको ये रिप्रेजेंट करते हैं, सबको एक प्रकार से प्रदर्शित करते हैं, सबके पक्ष में ये बात कर रहे हैं, ऐसा इनका मानना था। आगे चलकर 20 जून को ये जितने भी प्रतिनिधि थे ये वर्साय के इंडोर टेनिस कोर्ट में जमा हुए। कब? 20 जून को, मतलब काफी दिन बाद। 20 जून को ये वर्साय के इंडोर टेनिस कोर्ट में जमा हुए और यहाँ पे इन्होंने खुद को नेशनल असेंबली घोषित कर दिया। बोला कि भैया ये जो 600 लोग हैं ना, जो कि स्टेट जनरल के प्रतिनिधि थे तृतीय स्टेट के, ये लोग क्या हैं? ये लोग अब हैं नेशनल असेंबली। कहाँ का नेशनल असेंबली? फ्रांस का नेशनल असेंबली। पूरे फ्रांस का एक प्रकार से कानून बनाने का काम, सब चीज काम अब कौन देखेगा? ये 600 लोग देखेंगे।
अब इन लोगों ने क्या किया, इन्होंने खुद को नेशनल असेंबली घोषित कर लिया और शपथ लिया कि जब तक सम्राट की शक्तियों को कम नहीं किया जाता, जब तक सम्राट की शक्तियों को कम करने वाला संविधान नहीं बना लेते हैं, तब तक हम लोग यहां से असेंबली भंग नहीं करेंगे। यहीं पर असेंबली बैठेगा, संविधान बनाएगा, जिस संविधान से राजा की ताकत को हम लोग कम करेंगे। ऐसा इन लोगों ने करने का कसम खाया। अब ये जो पूरी असेंबली बैठी थी, नेशनल असेंबली, इसका नेतृत्व कर रहे थे मिराबियो और आबेसिये। अब ये मिराबियो और आबेसिये के बारे में आपको जानना जरूरी है क्योंकि इससे प्रश्न बनता है, समझ गए। तो यहां पर मिराबियो की बात करें तो मिराबियो का जन्म कुलीन परिवार में हुआ था, मतलब कि यह दूसरे स्टेट का एक व्यक्ति था। लेकिन ये जो था ये सामंती विशेषाधिकार वाले समाज को खत्म करने की जरूरत से सहमत था। मतलब ये चाहता था कि ये जो अवस्था है ना, इसको खत्म कर दिया जाए, समाप्त कर दिया जाए। अब यहां पर इसके लिए इसने एक पत्रिका निकाली थी, वर्साई में जुटी भीड़ के सामने भाषण भी दिया था। और इसके बाद आबेसिये की बात करें तो आबेसिये एक पादरी था और उसने तीसरे स्टेट क्या है इस शीर्षक से एक प्रचार पुस्तिका, मतलब कि एक पैम्पलेट लिखा था। तो ये दोनों लोग कौन है ये आपको ध्यान रखना है क्योंकि ये आपको एक प्रकार से प्रश्न के रूप में पूछ सकता है। मिराबियो कौन था? ये आपको कुलीन वर्ग में जन्म लेना लेने वाला एक व्यक्ति था। आबेसिये कौन था? ये एक पादरी था, इसने किताब लिखी थी तीसरा स्टेट क्या है। तो ये भी प्रश्न पूछता है कि तीसरा स्टेट क्या है नामक पुस्तक किसने लिखी, तो ये किसने लिखी थी? आबेसिये ने लिखी थी। अब यहां पर अगर हम लोग आगे बढ़े तो आगे अभी तक हमने क्या देखा कि यहां पर ये लोग इंडोर, इंडोर टेनिस कोर्ट में जमा हो चुके हैं और यहां पर ये नेशनल असेंबली इन्होंने खुद को घोषित कर दिया है। अब यहां पर इंडोर टेनिस कोर्ट का तस्वीर एक पेंटर ने बनाया है, ये तस्वीर आप यहां पर देख सकते हैं। अब यहां पर आगे बढ़ते हैं तो आगे क्या कहता है, कहता है कि जिस वक्त नेशनल असेंबली संविधान का प्रारूप तैयार करने में व्यस्त थी, पूरा फ्रांस आंदोलित हो रहा था। मतलब कि जिस समय ये सारे लोग, सारे जो प्रतिनिधि थे, मिलकर क्या कर रहे थे, संविधान बना रहे थे, उस समय में पूरे फ्रांस में आंदोलन हो रहा था, पूरे फ्रांस में लोग विरोध कर रहे थे, प्रदर्शित कर रहे थे। कारण क्या था? कारण यह था कि जो ठंडी थी इस बार थोड़ी ज्यादा थी और ज्यादा ठंडी के कारण, कड़ाके की ठंडी के कारण जो फसल थी वो मर गई थी और पावरोटी की किस्मत आसमान छू रही थी। मतलब महंगाई बहुत ज्यादा हो चुकी थी फ्रांस में, इस वजह से सभी जो जनता थी वो परेशान हो चुके थे। अब इस जो सिचुएशन था, माहौल था, इसका फायदा उठा रहे थे कौन? बेकरी मालिक। अब बेकरी क्या होता है? बेकरी एक प्रकार से हम शॉप कह सकते हैं, ऐसा दुकान होता है जहां पर ब्रेड वगैरह बनाया जाता है। तो ये जो बेकरी थी, जो भी बेकरी थी फ्रांस में, जहां भी थी, उन सभी ने सोचा कि यार महंगाई चल रहा है, हम लोग क्या करते हैं, हम लोग ज्यादा अनाज जमा कर लेते हैं और फिर उसको महंगे महंगे दामों पर ब्रेड बनाकर बेचेंगे। महंगाई का फायदा उठाने लगे ये लोग। अब महंगाई का फायदा उठाने लगे बेकरी वाले, तो इन्होंने क्या किया, ब्रेड को और महंगा बेचना शुरू कर दिया। मतलब कि अगर मान लीजिए अनाज की कमी के कारण ब्रेड दस रुपया होना चाहिए था ना, तो ये लोग बीस रुपया में ब्रेड बेचने लगे। बोले कि आओ महंगा बेचो, बहुत प्रॉफिट, प्रॉफिट है प्रॉफिट, एकदम फायदा, हम लोग करोड़पति बन जाएंगे। समझ गए, ऐसा ये लोग करने लगे। अब यहां पर बेकरी की जो दुकानें थी उन पर घंटों इंतजार करने के बाद गुस्साई औरतों की भीड़ ने दुकान पर धावा बोल दिया। मतलब यहां पर क्या है, जो यहां पर महिलाएं थीं वो अपने परिवार के लिए वहां पर खाना लेने गई थी कि चलो भैया खाना मिलेगा, खरीदेंगे, खाना लाएंगे, खिलाएंगे। लेकिन वहां पर घंटों घंटे इंतजार करना पड़ रहा था। उसके कई कारण हो सकते हैं जो कि यहां पर क्लियरली बताया नहीं है। तो यहां पर क्या हुआ, यहां पर दुकान पर धावा बोल दिया गया। अब यहां पर दुकान पर धावा बोल दिया गया तो केवल एक दुकान पर क्या नहीं, पूरे फ्रांस में या फिर पेरिस में हर जगह पर इसी तरह प्रकार की थोड़ा मोड़ा माहौल था। कहीं पर ज्यादा झगड़ा था, कहीं पर थोड़ा मोड़ा था, पूरे इलाके में माहौल खराब था। अब यहां पर सम्राट ने सेना को पेरिस में प्रवेश करने का आदेश दे दिया कि भाई क्या करो, चलो आओ माहौल संभालो, भाई बहुत दंगा वंगा हो रहा है, बहुत मैटर खराब है। तो यहां पर इस वजह से सेना को बुलाया गया था। तो इसके बाद क्रुद्ध भीड़ ने 14 जुलाई को बास्तिल पर धावा बोलकर उसे निस्तो नाबूद कर दिया। अब ये जो चीज है ना 14 जुलाई वाली, ये तो हम शुरुआत में ही पढ़ चुके हैं कि 14 जुलाई को क्या हुआ था। तो 14 जुलाई को क्या हुआ था, वहां पर जनता जो थी आक्रोशित हो गई थी, उन्होंने जनसेना बना ली थी। वो जो थे हथियार के खोज में बास्तिल के किले में घुसे, बास्तिल के किले को ढा दिया। उसके पहले क्या हुआ था ये आप यहां पर समझ गए। महंगाई के कारण दंगे हो रहे थे, दंगे को संभालने के लिए सेना बुलाया गया था। सेना बुलाने पर यह अफवाह फैल गया पेरिस में कि भाई सेना आकर गोली मारने वाली है जनता को, और उसकी वजह से यहां पर पूरा दंगा हुआ, आंदोलन हुआ। जो 14 जुलाई की घटना थी जिसको शुरू में हमने बात किया था, वो सारी चीजें हो गई। ये सारी चीजें आप अब तक पढ़ चुके हैं, जान चुके हैं। आगे यहां पर कहता है कि देहाती इलाकों में गांव-गांव यह अफवाह फैल गई कि जागीरों ने, जागीरों के मालिकों ने भाड़े पर लथैटो लुटेरों के गिरोह बुला लिए हैं जो पकी फसलों को तबाह करने निकल पड़े हैं। जिस प्रकार से शहरों में अफवाह फैली थी, वैसे गांव के इलाकों में भी बहुत सारे अफवाह फैल चुके थे। गांव में किसानों के बीच यह अफवाह फैल गया कि जो जागीर के मालिक हैं, यानी कि जैसे हमारे देश में पहले जमींदार होते थे कि भाई जो पूरा गांव है, पूरा चार पांच गांव है, दस बीस गांव है, वो उसका मालिक एक जमींदार होता था अंग्रेजों के जमाने में। तो वो लोग जो होते थे वो जमीन के मालिक होते थे और जो किसान होता था वो खेती करता था और भाड़ा देता था जमींदार को। उसी प्रकार की व्यवस्था थी यूरोप में कि वहां पर जो जागीर होता था उसका एक मालिक होता था और किसान खेती करता था और वो एक प्रकार से भाड़ा देता था जागीर के मालिक को, ठीक है।
तो किसानों के बीच में यह अफवाह फैल गया कि भाई यहाँ पर इन लोगों ने गुंडा बुलाया है कि सारे फ़सल को तबाह कर दो खेतों में और सारे किसानों को भगा दो। तो यहाँ पर इस अफवाह की वजह से, इस झूठी खबर की वजह से कई सारे जिलों में भय से परेशान होकर किसानों ने क्या किया, कुदाल उठाए, बेलचे उठाए और जितने भी ग्रामीण किले थे, मतलब कि वहाँ पर जो ग्रामीण इलाकों में जो आपको जमींदारों के किले थे, जागीरदारों के किले थे, उनके ऊपर हमला किया, उनको लूट लिया और वहाँ पर जितने भी अन्न भंडार थे उनको लूट लिया और जितने भी लगान के संबंधित दस्तावेज़ थे उनको जलाकर राख कर दिया। अब यहाँ पर कुलीन बड़ी संख्या में अपनी जागीरें छोड़कर भाग गए, बहुत ने तो पड़ोसी देशों में जाकर शरण ली। जितने भी वहाँ पर कुलीन वर्ग के लोग थे, जमींदार, जागीरदार थे, वो सब अपने घर बार छोड़कर भाग गए, दूसरे देशों तक में भाग गए कि भाई कैसू अपना जान बचाओ, यहाँ से निकलो। समझ गए, ये स्थिति हो गई। पूरे ग्रामीण इलाकों में आप यहाँ पर ये चीजें देख सकते हैं। अब ये तस्वीरें जो हैं, ये जो तस्वीर है, ये आपको तस्वीर एक प्रकार से दिखा रही है कि यहाँ पर कहाँ पर क्या हुआ था। अब ये तस्वीर उतना क्लियर नहीं है, लेकिन अगर आप किताब में देखेंगे तो आपको ज्यादा साफ-साफ दिख जाएगा कि यहाँ पर जैसे देख सकते हैं कि यहाँ पर पेरिस है, पेरिस यहाँ पर देखिए हरा वाला इलाका जहाँ पर कोई आपको आंदोलन नहीं हुआ था ग्रामीण इलाकों में। जो लाल वाला इलाका है वहाँ पर सत्रह सौ नवासी की शुरुआत में विद्रोह वाले क्षेत्र, यहाँ यहाँ विद्रोह हुआ था शुरुआत में। और भय की लहर का विस्तार, मतलब किसानों का जो एक प्रकार से भय हुआ था और उन्होंने जो ग्रामीण किलों पर हमला किया था, किस तरफ से किस तरफ गए, कहां कहां क्या हुआ, ये सारी चीजें आप इन तस्वीरों में देख सकते हैं। किताब में देखेंगे तो आपको ज्यादा साफ दिखेगा, यहां पर फोटो पता नहीं क्यों नहीं साफ नहीं आ रहा है, ठीक है, इसको छोड़कर आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर आगे कहता है कि अपनी विद्रोही प्रजा की शक्ति का अनुमान करके लुई सोलह ने अंततः नेशनल असेंबली को मान्यता दे दी और यह भी मान लिया कि उसकी सत्ता पर अब से संविधान का अंकुश होगा। जब यहाँ पर लुई सोलहवें ने देखा कि भाई पूरे देश का हालत खराब है, देश के हर इलाके में आंदोलन हो रहा है, गाँव में शहर में सब लोग एकदम आंदोलन पर उतर गए हैं, कुलीन वर्ग के लोग जो हैं उनके पास कुछ नहीं बचा है, वो लोग मरने मारने पर एक प्रकार से भाग रहे हैं, सभी लोगों की स्थिति खराब है। तो यहाँ पर राजा ने कहा कि ठीक है भाई, जो ये नेशनल असेंबली बनी है इसको मैं मान्यता दे देता हूँ और मेरे शासन के ऊपर अब से क्या होगा, संविधान का कंट्रोल होगा। मतलब क्या हुआ, मतलब यहाँ पर अब क्या बन गया, एक संवैधानिक देश बन गया, संवैधानिक राष्ट्र बन गया फ्रांस। मतलब राजा होगा फ्रांस में, राजा रहेगा फ्रांस में, लेकिन वो अपनी मर्जी से शासन नहीं करेगा, बल्कि संविधान के लिखे नियमों के तहत जैसा संविधान कहेगा, जैसा नेशनल असेंबली कहेगा, उस प्रकार से राजा को शासन करना होगा। मतलब राजा के ऊपर अब कंट्रोल किसका होगा, संविधान का होगा। यहाँ पर आगे कहता है कि 4 अगस्त सत्रह सौ नवासी की रात को असेंबली ने करों, कर्तव्यों और बंधलों वाली सामंती सामंती व्यवस्था के उन्मूलन का आदेश पारित कर दिया। मतलब यहाँ पर नेशनल असेंबली के हाथ में जैसे ही सत्ता आई, उसने एक आदेश पारित किया कि जो पुरानी व्यवस्था थी, सामंती व्यवस्था, उसको खत्म कर दिया जाएगा और जो वहाँ पर जन्म से अधिकार मिले थे उसको भी खत्म कर दिया जाएगा। और इसके साथ ही जो पादरी वर्ग के लोगों को भी अपने विशेषाधिकार थे उसको छोड़ने पर मजबूर किया गया और धार्मिक कर समाप्त कर दिया गया, यानी जो तीर्थ था उसको समाप्त कर दिया गया और चर्च जिन जमीनों की मालिक थी उसको जब्त कर लिया गया। समझ गए? तो यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर जो पुरानी सामंती व्यवस्था थी, जन्म आधारित जो अधिकार मिले हुए थे लोगों को, उसको खत्म कर दिया गया। इसके साथ ही जो पादरी वर्ग था उसको उसके विशेषाधिकार छीन लिए गए और इसके साथ ही चर्च जिन भी जमीनों की मालिक थी उसको सरकार ने जब्त कर लिया। अब इन सभी चीजों को करके जो फ्रांस की सरकार थी उसके पास करीब 20 अरब लिवरे की संपत्ति आ चुकी थी। कितनी? 20 अरब लिवरे की संपत्ति आ चुकी थी। और सरकार की जो परेशानी थी टैक्स वाली कि भाई हमारे को पैसा नहीं है, हम कर्जे में हैं, वो समस्या अब सुलझ सकती थी, निदान हो सकती थी, क्योंकि सरकार के पास बहुत संपत्ति आ चुकी थी। अब यहाँ पर आगे बढ़े तो आगे यहाँ पर क्या कहता है, फ्रांस संवैधानिक राजतंत्र बन गया। अब यहाँ पर जो मैंने कहा था कि भाई राजा होगा लेकिन वहाँ पर संविधान के हिसाब से राजा चलेगा, उसके लिए जो शब्द होता है उस शब्द को हम कहते हैं संवैधानिक राजतंत्र। और इसका सबसे अच्छा उदाहरण आपको समझना है तो सबसे अच्छा उदाहरण है आज का ब्रिटेन। तो आज के समय में जो आप ब्रिटेन देखते हैं, जो आप यूके यूनाइटेड किंगडम जानते हैं, वो देश लोकतांत्रिक देश है लेकिन वो गणतंत्र नहीं है। तो यहाँ पर गणतंत्र और यहाँ पर संवैधानिक राजतंत्र में क्या फर्क है? देखिए, हमारा देश एक गणतांत्रिक देश है, मतलब यहाँ का जो सर्वोच्च पद है यानी राष्ट्रपति का पद, उस पर कोई भी आम आदमी जाकर बैठ सकता है। लेकिन जो ब्रिटेन है, ब्रिटेन में जो सर्वोच्च पद है वो राजा या फिर रानी का होता है, जो कि एक ही परिवार से आता है। समझ गए? तो ब्रिटेन में राष्ट्रपति नहीं होता है, बल्कि वहाँ पर राजा होते हैं या फिर रानी होती है। जैसे आज के समय में ब्रिटेन के राजा का नाम क्या है? किंग चार्ल्स है, ठीक है। तो वो वहाँ के राजा हैं, लेकिन वहाँ पर क्योंकि क्योंकि ब्रिटेन में संवैधानिक राजतंत्र है तो राजा की बात नहीं चलती है, राजा अपनी मर्जी से कोई भी ऑर्डर नहीं दे सकता है। वहाँ पर संविधान लोकतंत्र के हिसाब से चीजें चलती हैं, राजा बस राजगद्दी पर बैठता है और वो कुछ नहीं कर सकता। समझ गए? कुछ खास पावर होंगे थोड़े मोड़े, लेकिन ज्यादा नहीं है। समझ गए?
यहां पर कहता है कि नेशनल असेंबली ने सन सत्रह सौ इक्यानवे में संविधान का प्रारूप तैयार कर लिया। सत्रह सौ इक्यानवे में तैयार हो गया कि भैया संविधान कैसा होगा, क्या होगा, उसमें सारी चीजें तैयार हो गई। इसका मुख्य उद्देश्य क्या था, किस लिए संविधान बनाया गया था? तो संविधान बनाने का कारण था कि जो सम्राट की शक्तियां हैं इसको सीमित कर दिया जाए, संविधान के हिसाब से सम्राट चले, सम्राट अपनी मर्जी से शासन ना चलाए, एक व्यक्ति के हाथ में केंद्रीकृत ना हो सत्ता, मतलब कि सारी ताकत एक व्यक्ति के पास ना हो, बल्कि बहुत सारे लोग उसमें हो जिन जो कि सोच समझकर डिसीजन करें। अब यहां पर क्या किया गया, विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका में सत्ता का विभाजन कर दिया गया। जैसा कि आज हमारे देश में होता है। हमारे देश में क्या होता है, विधायिका है, कार्यपालिका है और न्यायपालिका है। मतलब, मतलब सरकार कोर्ट को ऑर्डर नहीं दे सकता है और कोर्ट जो है वो सरकार के काम में दखल नहीं दे सकता है। उसी प्रकार से जो विधायिका है वो आपको कार्यपालिका के काम में दखल नहीं दे सकता। विधायिका मतलब जो संसद हो गया, विधानसभा हो गया, कार्यपालिका मतलब जो यहां पर सरकारी अफसर वगैरह होते हैं वो हो गए, और आपको न्यायपालिका में जजेस वगैरह हो गए। तो तीनों एक दूसरे के काम में दखल नहीं देते हैं, तीनों अपना अपना काम करते हैं। कोई भी अगर अपनी औकात से ज्यादा, मतलब जितना उसको पावर दिया गया उससे ज्यादा कुछ करने की कोशिश करता है तो दूसरा उसको एक प्रकार से कंट्रोल करता है, मैनेज करता है। तो यही व्यवस्था यहां पर भी लागू की गई। यहां पर भी पूरे राष्ट्र की जो ताकत है उसको तीन हिस्सों में बांट दिया गया। कौन कौन से? विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका। अब यहां पर फ्रांस में क्या हो गया, संवैधानिक राजतंत्र बन गया। और यहां पर आगे दिखाता है कि राजनीतिक व्यवस्था कैसे काम करती थी फ्रांस में। तो इसको जरा सा आपको समझना है, तो यहां पर मैं इसको जरा सा जूम कर लेता हूं, ठीक है। तो यहां पर समझिए, यहां पर क्या व्यवस्था है। सबसे पहले तो भाई जनता, जनता क्या करेगी, वोट करेगी। वोट देके क्या करेगी, निर्वाचक चुनेगी। यहां पर पचास हजार वो लोग होंगे जिन जो कि क्या रहेंगे, निर्वाचक रहेंगे। लेकिन एक बात और कि ये जो निर्वाचक होंगे ये क्या करेंगे, नेशनल असेंबली चुनने का काम करेंगे। लेकिन ये निर्वाचक जो हैं इनको कौन चुनेगा, तो इनको चुनने का काम करेंगे सक्रिय नागरिक। मतलब, मतलब सभी लोग वोट नहीं देंगे फ्रांस में। कौन वोट देगा भाई? ये वो लोग होंगे जिनको एक प्रकार से जो पुरुष होंगे, पहला तो पुरुष होना चाहिए, दूसरा जो होना चाहिए कि वो टैक्स देते हों, तब वो, वो क्या बनेंगे, सक्रिय नागरिक बनेंगे। समझ गए? तो सक्रिय नागरिक में क्या है, सक्रिय नागरिक में करीब 40 लाख लोग, मतलब 2 करोड़ 80 लाख की जनता में से 40 लाख लोग ऐसे थे जो कि सक्रिय नागरिक बने। सक्रिय नागरिक के बारे में और डिटेल में हम नीचे बात करेंगे, यहां पर शॉर्ट में मैं समझा रहा हूं ये चार्ट, इसलिए मैं एक लाइन में मैं इसको आगे निकल, निकल गया, ठीक है।
सक्रिय नागरिक क्या करेंगे? निर्वाचक को चुनेंगे। यह निर्वाचक की संख्या होगी पचास हजार, जो कि पुरुष होंगे, और ये निर्वाचक फिर वोट देकर नेशनल असेंबली चुनेंगे, जिसमें करीब 745 सदस्य होंगे, और ये एक प्रकार से सम्राट के ऊपर कंट्रोल रखेंगे। सम्राट अपनी मर्जी से काम नहीं करेगा, बल्कि इनकी मर्जी से काम करेगा, नियंत्रण रखने का काम करेगा। लेकिन सम्राट के पास निषेध शक्ति होगी कि इनके ऑर्डर को काट सकता है, मतलब कोई गलत ऑर्डर आ जाए, कुछ ऐसा आ जाए तो ऐसा निषेध शक्ति होगी। साथ में ये जो यहां पर नेशनल असेंबली होगी, ये मंत्रियों के ऊपर भी नियंत्रण रखेगी, मंत्रियों को ये भी मैनेज करेगी, यही मैनेज करेगी। अब इसी प्रकार से जो जनता है, सक्रिय नागरिक हैं, ये वोट देकर न्यायपालिका चुनेंगे, न्यायाधीश चुनेंगे। तो तीनों अपना अपना अलग अलग हो गए। विधायिका क्या काम करेगी? कानून वगैरह बनाने का काम। कार्यपालिका काम करे, क्या काम करेगी? देश चलाने का काम करेगी। न्यायपालिका न्याय करने का काम करेगी। समझ गए इस प्रकार से। तो यहां पर समझने वाली सबसे जो इंपॉर्टेंट चीज है वो यह है कि भाई सक्रिय नागरिक क्या होता है। सक्रिय नागरिक के कंसेप्ट को आपको समझना है। अब यहां पर बात यह है कि सक्रिय नागरिक आपको समझना होगा कि क्या है। तो यहां पर इस पैराग्राफ में दिया गया है, कहता है कि सत्रह सौ इक्यानवे के संविधान में कानून बनाने का अधिकार नेशनल असेंबली को सौंप दिया गया। नेशनल असेंबली क्या करेगी? कानून बनाने का काम करेगी, जैसे कि आज हमारे देश में संसद होता है वैसे ही। नेशनल असेंबली अप्रत्यक्ष रूप से चुनी जाती थी। हमने बता दिया कि कैसे नेशनल असेंबली की चुनाव हो, चुनाव होगा, ठीक है। सर्वप्रथम नागरिक एक निर्वाचक समूह का चुनाव करते थे जो पुनः असेंबली के सदस्यों को चुनते थे। सभी नागरिकों को मत का अधिकार नहीं था। यह मैंने आपको बता दिया कि सभी लोगों को वोट देने का अधिकार नहीं मिला था। अब यहां पर उसके लिए कंडीशन क्या था? सक्रिय नागरिक कौन थे, यह क्वेश्चन बनता है। क्वेश्चन क्या बनेगा? सक्रिय नागरिक कौन हो सकते थे या फिर निष्क्रिय ना-, निष्क्रिय नागरिक कौन थे? तो सक्रिय नागरिक के लिए पहला कंडीशन क्या कि भाई 25 वर्ष से अधिक उम्र होनी चाहिए। दूसरा कंडीशन क्या कि भाई पुरुष होना चाहिए। तीसरा कंडीशन क्या? तीसरा जो कि कम से कम 3 दिन की मजदूरी के बराबर कर चुकाते थे। 3 दिन की मजदूरी के बराबर जो टैक्स देता है वही एक प्रकार से सक्रिय नागरिक बन सकता है, मतलब कि निर्वाचक समूह को चुनने के लिए वोट दे सकता है। समझ गए? अब शेष पुरुषों, शेष महिलाओं और साथ में जो बच्चे थे उनको निष्क्रिय नागरिकों के रूप में वर्गीकृत किया गया था। निर्वाचक की योग्यता प्राप्त करने और असेंबली का सदस्य होने के लिए लोगों को करदाताओं की उच्चतम श्रेणी में होना जरूरी था। मतलब कि यहां पर निर्वाचक समूह के लिए वोटिंग करने के लिए आपको सक्रिय नागरिक तो होना जरूरी था ही, साथ में अगर आपको निर्वाचक समूह में आना है या फिर नेशनल असेंबली का सदस्य बनना है तो भी यह आपको बनना जरूरी था।
साथ में इतना ही जरूरी नहीं था, बल्कि करदाताओं का उच्चतम श्रेणी में होना आपको जरूरी था। समझ गए? तो आगे अगर हम बढ़ते हैं तो यहां पर आगे कुछ आपको दिए गए हैं। क्या दिए गए हैं भाई? आगे यहां पर क्या कहता है, आगे थोड़ी सी बात है, जानकारी है, क्या है देख लेते हैं। आगे कहता है कि संविधान पुरुष एवं नागरिक अधिकार घोषणा पत्र के साथ शुरू हुआ था। मतलब जो संविधान था उसमें शुरुआती चीज क्या था? पुरुष एवं नागरिक घोषणा अधिक, अधिकार घोषणा पत्र, जीवन के अधिकार, अभिव्यक्ति के स्वतंत्रता के अधिकार और कानूनी बराबरी के अधिकार को नैसर्गिक एवं अहरणीय अधिकार के रूप में स्थापित किया गया। अर्थात ये अधिकार प्रत्येक व्यक्ति को जन्मजा जन्मना प्राप्त थे। मतलब कि जो भी व्यक्ति जन्म लेगा उसको जीवन का अधिकार मिलेगा, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता मिलेगी, साथ में कानूनी बराबरी का अधिकार मिलेगा। चाहे आप कोई भी हो, आप कानून के सामने बराबर होंगे। और उसके लिए संविधान के शुरुआत में ही पुरुष एवं नागरिक अधिकार घोषणा पत्र जोड़ा गया था। आगे यहां पर कहा गया कि और इन अधिकारों को छीना नहीं जा सकता। राज्य क्या यह कर्तव्य माना गया कि वह प्रत्येक नागरिक के नैसर्गिक अधिकारों की रक्षा करे। कि मतलब जो भी नागरिक है, हर नागरिक को यह अधिकार मिलेगा और सरकार की यह जिम्मेदारी होगी कि वो इन नागरिकों के इन अधिकारों को बचाए या फिर रक्षा करे। अब यहां पर इसका तस्वीर आप देख सकते हैं, पुरुष एवं नागरिक घोषणा अधिकार पत्र यहां पर लिखे गए हैं, जो कि उस समय में बना गया संविधान का एक हिस्सा था। और साथ में स्रोत हैं जिसमें कि कुछ आपको पुरुष एवं नागरिक घोषणा अधिकार पत्र के बारे में बताया गया है कि क्या-क्या उसमें शामिल था। यह चीज आप खुद से पढ़ लें। आगे यहां पर स्रोत खा है जिसमें कि एक पत्रकार जो पॉल मरा के द्वारा लिखी गई बातें हैं, जिसमें कहा गया कि देखो यहां पर जो ये संविधान बना इसमें भी कुछ कमी थी। क्या कमी थी? सबसे बड़ी कमी क्या थी? यह थी कि भाई यहां पर वोटिंग का अधिकार सभी लोगों को नहीं था, गरीबों को नहीं था, साथ में जो महिलाएं थी उनको नहीं था। ठीक है, तो यहां पर आगे बढ़ते हैं तो आगे यहां पर राजनीतिक प्रतीकों के मायने, यह भी आपके लिए महत्वपूर्ण है। यह भी ध्यान रखिएगा कि किस चीज का क्या मतलब होता है, यह भी प्रश्न के रूप में पूछा जा सकता है। तो यहां पर यह समझिए कि जब यह क्रांति वगैरह चल रही थी, फ्रांसीसी क्रांति, उस समय बहुत सारी चीजों को दिखाने के लिए बहुत सारे प्रतीकों का इस्तेमाल हो रहा था। जैसे यहां पर टूटी हुई जंजीर का क्या मतलब है? यह एक प्रकार से आजादी का प्रतीक है। टूटी हुई जंजीर का क्या मतलब? आजादी, आजादी का प्रतीक है टूटी हुई जंजीर। इसी प्रकार से यहां पर छड़ों का बच्छीदार गट्ठर, ये आप तस्वीर देख लीजिए, इसका मतलब क्या है? ये एकता में ही बल है, इस चीज को यह दिखाता है। इसके बाद आगे बढ़ें तो आगे हमारे सामने क्या है? त्रिभुज के अंदर रोशनी बिखेरती आंख, ये तस्वीर क्या है? ये आपको ज्ञान का प्रतीक है कि भाई सूर्य के जैसा ज्ञान जो है वो अंधेरे को मिटा देता है। इसके बाद राजदंड, ये शाही सत्ता का प्रतीक है, सत्ता को ये दिखाता है। इसके बाद यहां पर अंत में क्या है? आगे चलकर अंत नहीं है, लेकिन आगे चलकर क्या है? अपनी पूंछ मुंह में लिए सांप, ये सांप एक अंगूठी जैसा आकार का है या फिर एक जो कड़ा होता है उसके आकार का है। इसका मतलब सनातनता का प्रतीक, मतलब कि ये अंत नहीं होगा, इस चीज को दिखाता है ये।
आगे यहां पर लाल फ्राइजिन टोपी, ये क्या दिखाता है? दासों द्वारा स्वतंत्र होने के बाद पहनी जाने वाली टोपी, यह भी एक प्रकार से आजादी को ही दिखाता है। इसका बाद है नीला सफेद लाल, फ्रांस के राष्ट्रीय रंग, जो कि आपको फ्रांस के राष्ट्रीय ध्वज यानी कि जो फ्लैग होता है उसमें भी मिल जाएगा। इसके बाद डैनो वाली स्त्री, कानून का मानवीय रूप, यानी ये कानून को इस प्रकार से महिला के रूप में दिखाया गया है। आगे विधि पट, कानून सबके लिए समान है और उसकी नजर में बराबर है, उसको दिखाता हुआ ये चीज है। आगे बढ़े तो आगे हमारे सामने टॉपिक आ जाता है टॉपिक नंबर तीन, यानी कि फ्रांस में राजतंत्र का उन्मूलन और गणतंत्र की स्थापना। तो अभी तक हमने बात किया कि भाई फ्रांस में तो क्रांति हो चुकी है। सत्रह सौ नवासी में क्रांति में क्या हुआ? सत्रह सौ नवासी में हमारा क्रांति हुआ और वहां पर संविधान लागू हो गया, नेशनल असेंबली भी बन गई। लेकिन अभी तक क्रांति में क्या था? अभी तक जो क्रांति हुआ था उसमें राजतंत्र बना हुआ था। कैसा राजतंत्र? संवैधानिक राजतंत्र। मतलब क्या हुआ? मतलब भाई फ्रांस में राजा होगा लेकिन वो संविधान के हिसाब से चलेगा, अपनी मर्जी से कुछ भी नहीं करेगा। लेकिन अब हम देखने वाले हैं कि वो भी राजतंत्र अब समाप्त होगा फ्रांस में और फ्रांस में गणतंत्र की स्थापना हो जाएगी। गणतंत्र और राजतंत्र में क्या फर्क है? फर्क यह है कि जो राजतंत्र होता है उसमें जो राजा है वो राजगद्दी पर बैठता है, लेकिन जो गणतंत्र होता है इसमें जो देश का सर्वोच्च पद है वहां पर कोई भी आम नागरिक बैठ सकता है। जैसे भारत का जो सब सर्वोच्च पद कौन सा है? राष्ट्रपति। कौन बैठेगा? कोई भी जाकर चुनाव लड़ सकता है, जीतकर बैठ सकता है। अमेरिका का सर्वोच्च पद कौन सा है? राष्ट्रपति। वहां पर कौन बैठेगा? कोई भी व्यक्ति चुनाव लड़कर जीतकर वहां पर बैठ सकता है, कोई भी आम नागरिक हो सकता है। लेकिन वहीं ब्रिटेन में बात करें तो ब्रिटेन का सर्वोच्च पद कौन सा है? राजा का है। राजा जो कौन होगा? वो एक व्यक्ति होगा जो कि राज परिवार से ही होगा। मैं और आप या फिर ब्रिटेन का कोई आम आदमी जाकर राजा नहीं बन सकता है। समझ गए? तो यह फर्क है राजतंत्र और गणतंत्र में, ठीक है। अब यहां पर आगे कहता है कि फ्रांस की स्थिति आने वाले वर्षों में भी तनावपूर्ण रही। अब यहां पर देखिए, जब भी हम लोग फ्रांसीसी क्रांति की बात करते हैं तो फ्रांसीसी क्रांति ऐसा कहा जाता है कि शुरुआत हुई थी सत्रह सौ नवासी में, लेकिन जो फ्रांसीसी क्रांति चली थी यह माना जाता है ऐसा, लेकिन मतलब सभी जगहों पर यह स्वीकार किया जाता है कि सत्रह सौ निन्यानवे तक चली थी। कब तक? सत्रह सौ निन्यानवे, यानी सत्रह सौ नवासी से सत्रह सौ निन्यानवे के दौर को हम लोग क्या कहते हैं? फ्रांसीसी क्रांति के नाम से जानते हैं। मतलब सत्रह सौ निन्यानवे क्यों? क्योंकि इस समय जाकर नेपोलियन ने राजगद्दी पर कब्जा कर लिया था। इस दौर को हम फ्रांसीसी क्रांति का दौर कहते हैं क्योंकि बहुत सारी घटनाएं हुई थी, ठीक है। तो यहां पर अगर हम बढ़ें तो आगे कहता है कि फ्रांस की स्थिति आने वाले वर्षों में भी तनावपूर्ण बनी रही। मतलब जब सत्रह का क्रांति हो गया, संविधान सत्रह सौ इक्यानवे में बन गया, उसके बाद भी फ्रांस में स्थिति नॉर्मल नहीं हुई। कहता है कि लुई सोलहवें ने संविधान पर हस्ताक्षर कर दिया था। हमने देखा कि भाई लुई सोलहवें ने साइन कर दिया कि हाँ भैया नेशनल असेंबली को मान्यता मिल गया, संविधान बन गया, सब स्वीकार, ओके ओके, सब चीज ओके कर दिया। लेकिन यहां पर जो ये व्यक्ति था लुई सोलहवां, ये परेशान था कि भाई यहां पर गड़बड़ है, हमारी राजगद्दी चली गई है। ये तो छोड़िए, फ्रांस के अगल बगल के जितने राजा थे ना, सब परेशान थे कि भाई फ्रांस में गड़बड़ हो रहा है, यहां पर राजाओं को हटाया जा रहा है, सभी सामंतों को हटाया जा रहा है। कुलीन वर्ग भी परेशान था सब देशों का कि भाई ऐसा हम लोग के देश में हो गया ना तो गड़बड़ हो जाएगा। तो सब देश अगल बगल के जितने भी पड़ोसी थे वो सभी परेशान थे। तो इस वजह से जो फ्रांस का राजा था वो प्रशा के राजा के साथ गुप्त वार्ता कर रहा था कि किस प्रकार से प्रजा की सेना आएगी फ्रांस में और यहां पर फ्रांस में जो मामला है इसको ठंडा करेगी। तो यहां पर सत्रह सौ नवासी की गर्मियों में ही यहां पर इस चीज को कंट्रोल करने के लिए, मैनेज करने के लिए जो फ्रांस का राजा था और प्रसा की जो सरकार थी, इनके बीच में बातचीत हो गई कि हाँ भैया क्या करना है, प्रसा का सेना आएगा, सब लोगों को खदेड़ेगा, सब लोगों को निकालेगा और फिर से पुराने व्यवस्था लागू कर देगा। लेकिन यहां पर गड़बड़ हुआ, ये गड़बड़ ये हुआ कि जिस समय इस चीज को लागू किया जाना था, मतलब देखिए जब भी सेना युद्ध की बात करती है, लड़ाई झगड़े की बात करती है, तो वो ऐसा नहीं होता कि आज ऑर्डर दिया और कल से सेना भिड़ने चली गई। नहीं, सेना पहले तैयारी करती है, सामान जुटाती है, हथियार जुटाती है, सब चीज करती है, तब कहीं हमला होता है। तो यहां पर भी भाई बात तो हो गया सत्रह सौ नवासी की गर्मी में ही कि प्रसा और भी दूसरे देश जो हैं अपनी सेना भेजेंगे फ्रांस में सब चीज कंट्रोल करने के लिए, लेकिन उस पर एक दो साल तक कुछ नहीं हुआ, कुछ भी नहीं हुआ, उसको सेना वेना भेजा नहीं गया। तो यहां पर क्या हुआ कि इस अप्रैल सत्रह सौ बानवे में क्या हुआ, जो फ्रांस की नेशनल असेंबली थी उसने पहले ही बोल दिया कि चलो हम ही लोग युद्ध करते हैं, हम ही लोग अपने पड़ोसी देशों पर हमला कर देंगे। और इन्होंने क्या कहा, कहा कि हम लोग प्रसा और ऑस्ट्रिया के विरुद्ध युद्ध की घोषणा करते हैं और हम लोग अब क्या करेंगे, ऑस्ट्रिया और प्रसा पर हमला कर देंगे। समझ गए? अब यहां पर प्रसा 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 आप सुन रहे हैं तो प्रसा में आप कंफ्यूज हो रहे होंगे, प्रसा क्या चीज है भाई, प्रसा क्या होता है? तो इसको जरा सा हम लोग देख लेते हैं और समझ लेते हैं। तो यहां पर आप अगर देखें तो यहां पर आपको यूरोप का मैप दिख रहा है। ये आज का मैप नहीं है, उस समय का मैप है जिस समय में यहां पर फ्रांस पर राजा का शासन होता था, प्रसा नाम का देश होता था, ऑस्ट्रो हंगरी इंपायर होता था। तो यहां पर आप देख रहे हैं फ्रांस को, यह है फ्रांस। अब फ्रांस के बगल में यहां पर है प्रसा। प्रसा तो क्लास टेंथ में आप पढ़ेंगे कि जो प्रसा है और आसपास के जो जर्मन भाषा बोलने वाले जो क्षेत्र हैं वो मिलाकर जर्मनी देश बन गए। अब यहां पर ऑस्ट्रो हंगरी इंपायर है जिसको कि ऑस्ट्रिया भी कहते हैं। तो फ्रांस ने क्या किया, प्रसा और ऑस्ट्रिया के खिलाफ युद्ध की घोषणा कर दी। पहले ही, मतलब ये लोग प्लानिंग कर रहे थे कि भाई हम लोग सेना भेजेंगे, तब तक यहां पर फ्रांस ने इनके खिलाफ युद्ध की घोषणा कर दी। अब जब युद्ध का घोषणा हो गया तो फ्रांस की जो आम जनता थी वो भी बहुत खुश हो गई। अब बोलेगा सर फ्रांस की जनता काहे खुश हो गई युद्ध के नाम पर? भाई उसका कारण है। उसका कारण क्या है? उसका कारण यह है कि यहां पर जो फ्रांस के नेता लोग थे जिन्होंने ये युद्ध की घोषणा की, उनका कहना था कि भाई ये जो हम लोग युद्ध कर रहे हैं, ये युद्ध हम लोग दूसरा देश से नहीं लड़ रहे हैं, नहीं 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 नहीं, नहीं, दूसरे देश की जो सरकार है, जहां पर राजा बैठता है, जो वहां पे सामंती व्यवस्था है, उसके खिलाफ हम लोग युद्ध कर रहे हैं। अब उसके खिलाफ युद्ध कर रहे हैं तो यहां पर जो फ्रांस की जनता थी, इनके मन में विचार आया कि भैया जैसे हम लोग को आजादी मिली है इन लोगों से, सामंती व्यवस्था से, राजा के कुशासन से, वैसे ही हम लोग पूरे यूरोप को आजाद कराएंगे। इसलिए यहां पर क्या हुआ, हजारों की संख्या में जो स्वयंसेवी थे ये सेना में भर्ती होने लगे और यहां पर ये, ये जो स्वयंसेवी थे ये अपनी मर्जी से युद्ध में जा रहे थे। इनको क्या लगता था कि हम युद्ध राजाओं के खिलाफ और कुलीनों के खिलाफ लड़ रहे हैं, और यहां पर हम नहीं लड़ रहे हैं, जनता लड़ रही है राजाओं और कुलीनों के खिलाफ में। अब यहां पर ये जो लोग थे जो कि युद्ध के लिए स्वयं से ही जा रहे थे, ये देशभक्ति के भाव में डूबे हुए थे और देशभक्ति के लिए जो गाने गा रहे थे उनमें एक गाना था दी रोजे दी लाइल द्वारा लिखा हुआ, ये एक राइटर थे, इनके द्वारा लिखा गया गाना मर्सीले। अब ये जो गाना है इसका नाम मर्सीले क्यों पड़ा? ये गाना इसका नाम मर्सीले इसलिए पड़ा क्योंकि मर्सीले नाम के इलाके से आने वाले स्वयंसेवियों ने सबसे पहले पेरिस की ओर ओर कूच करते हुए इस गाने को गाया था, इसलिए इसका नाम मर्सीले पड़ा। और ये इतना पॉपुलर हुआ कि आज के समय में फ्रांस देश का जो राष्ट्रगान है वो यही मर्सीले है। ये आज क्या बन गया है, फ्रांस का राष्ट्रगान बन गया है। अब यहां पर आगे बढ़ें तो आगे यहां पर बात करते हैं कि जब ये युद्ध होने लगे तो यहां पर इसका प्रभाव फ्रांस की जनता के ऊपर क्या पड़ा। तो जब ये युद्ध हो रहे थे क्रांतिकारी युद्ध, अब यहां पर जब भी आपसे कहा जाए क्रांतिकारी युद्ध के बारे में, जब भी आप ये शब्द सुने क्रांतिकारी युद्ध, फ्रांस का क्रांतिकारी युद्ध, इसका मतलब क्या है? मतलब यह है कि जब यहां पर एक प्रकार से लोकतंत्र आ गया, जब यहां पर क्या हो गया, पूरी एक प्रकार से नेशनल असेंबली बन गई, उसके बाद जो फ्रांस ने अपने अगल-बगल देशों के साथ युद्ध लड़ा, वहां के सामंती व्यवस्था को खत्म करने के लिए, वहां के राजाओं के खिलाफ, तो ये जो युद्ध चला ना, ये आपका उसी को हम क्रांतिकारी युद्ध कहते हैं। और ये जनरली आपको सत्रह सौ बानवे से लेकर सत्रह सौ निन्यानवे के बीच में ये युद्ध लड़े गए थे। बाद में नेपोलियन आया, नेपोलियन ने भी अठारह सौ पंद्रह तक युद्ध लड़े, तो उनको भी कई बार क्रांतिकारी युद्ध में ही शामिल किया जाता है। लेकिन मुख्यतः क्रांतिकारी युद्ध का मतलब इस दौरान में लड़े गए युद्ध को कहते हैं।
ठीक है, अब यहां पर कहता है कि क्रांतिकारी युद्धों से जनता को भारी क्षति और आर्थिक कठिनाइयां झेलनी पड़ी। क्यों भाई, क्या परेशानी हो गया? परेशानी यह हो गया कि फ्रांस की जो जनता थी वो बढ़ चढ़कर इस युद्ध में शामिल हो रही थी, ये युद्ध लड़ना चाहती थी। तो इस युद्ध में लगभग हर गांव से, हर घर से जो पुरुष थे वो शामिल हो गए थे। उसकी वजह से क्या हो गया, जो पुरुष थे वो मोर्चे पर चले गए और घर परिवार और रोजी रोटी की जो जिम्मेवारी थी वो औरतों के कंधे पर आ गई। मतलब बच्चों को खाना खिलाना है, पैसे कमाना है, सारे काम घर के कौन करने लगी, महिलाएं करने लगी। क्यों भाई? क्योंकि जो जितने भी पुरुष थे वो युद्ध लड़ने चले गए, युद्ध के मैदान में चले गए। देश की आबादी के एक बड़े हिस्से को ऐसा लगता था कि क्रांति के सिलसिलों को आगे बढ़ाने की जरूरत है, मतलब क्रांति अभी भी जारी रहनी चाहिए, क्रांति अभी पूरी नहीं हुई है और भी हमें क्रांति करनी है। क्यों करनी है भाई? करनी इसलिए है क्योंकि जो सत्रह सौ इक्यानवे में संविधान बना है ना, उस संविधान में सिर्फ अमीरों को ताकत मिली है, अमीरों को एक प्रकार से अधिकार मिले हैं, यहां पर राजनीतिक अधिकार अभी गरीबों के पास नहीं पहुंचे हैं। तो अगर हमें अधिकार चाहिए, मतलब गरीब जनता को यह लगता था कि अगर हमें अधिकार चाहिए तो हमें और क्रांति की जरूरत है, क्रांति को आगे बढ़ाना होगा। अब यहां पर जब रो लोग राजनीतिक क्लबों पर जमा होते थे, यहां पर जमा होकर ये सरकारी नीतियों और अपनी कार्य योजना पर बहस करते थे कि सरकार क्या सही कर रही है, क्या गलत कर रही है, और साथ में लोग एक प्रकार से हम क्या करेंगे भाई ये भी डिस्कस करते थे। समझ गए? अब इसी में से एक क्लब था जैकोबिन क्लब। अब देखिए यहां पर कहता है कि कई सारे राजनीतिक क्लबों की बात हो रही है। यह वर्ड मैं थोड़ा सा फोकस करना भूल गया, फिर से फोकस करता हूं। देखिए यहां पर क्या हुआ कि जब इस प्रकार की बात हो गई, मतलब संविधान बन गया सत्रह सौ इक्यानवे का, तो ऊपर हमने देखा कि भाई संविधान में कुछ अधिकार मिले थे, जैसे जीने का अधिकार मिला था, अभिव्यक्ति का अधिकार था कि लोग कुछ भी बोल सकते थे, कुछ भी कर सकते थे। तो लोगों को यह आजादी हो चुकी थी कि वो राजनीतिक क्लब बना सकते थे। तो लोग अपना अपना ग्रुप बना लेते थे और क्लब बना लेते थे और वहां पर पॉलिटिकल डिस्कशन करते थे, मतलब राजनीतिक चर्चा करते थे कि क्या करना चाहिए, क्या होना चाहिए, क्या नहीं होना चाहिए। तो यहां पर अलग-अलग लोग आते थे, अपने-अपने विचार रखते थे और अलग-अलग लोगों का अलग-अलग समूह होता था। जैसे जो गरीब लोग हैं उनका अलग क्लब बन गया, जो अमीर थे उनका अलग क्लब बन गया, या फिर जो एक प्रकार से मिडिल क्लास के लोग थे उनका अलग क्लब बन गया। इसी प्रकार से एक क्लब हुआ करता था जैकोबिन क्लब। ये जैकोबिन क्लब जो था, ये इसका नाम पड़ा था एक पुराने कॉन्वेंट ऑफ सेंट जैकब के नाम पर। अब यहां पर ये जो एक प्रकार से क्लब था ये बहुत पॉपुलर और बहुत ताकतवर क्लब बन चुका था, राजनीतिक क्लब। उसका कारण यह था, उसका कारण यहां पर यह था कि ये जो क्लब था ये एक प्रकार से गरीब लोगों की बात करता था, यानी जो एकदम निचले तबके के लोग थे उनकी बात करता था ये। अब ऐसा नहीं है कि सिर्फ यही क्लब बना था, इसके अलावा बहुत सारे क्लब बने थे। महिलाएं भी बहुत सक्रिय थी, महिलाओं के भी अपने क्लब थे, और महिलाओं के बारे में आगे हम लोग बात करने वाले हैं अलग टॉपिक में, चार नंबर टॉपिक में, ठीक है, वहां बात करेंगे। अब यहां पर यही चीज कहता है आगे पैराग्राफ में कि जैकोबिन क्लब के सदस्य मुख्यतः समाज के कम समृद्ध हिस्से से आते थे। मतलब जो गरीब लोग थे ना, वो लोग जैकोबिन क्लब को जाकर ज्वाइन करते थे, उसमें जाकर शामिल होते थे। यहां पर जैसे कि जो छोटे दुकानदार होते थे, कारीगर होते थे, जैसे जूता बनाने वाले कारीगर, पैरी पेस्ट्री बनाने वाले कारीगर, घड़ी साज, घड़ी के मरम्मत करने वाले, छपाई करने वाले, नौकर या फिर दिहाड़ी मजदूर, इस प्रकार के लोग जाकर इस क्लब में शामिल होते थे। इसलिए यह काफी ताकतवर और काफी मजबूत क्लब बन चुका था, ठीक है। अब ये जो जैकोबिन क्लब था, इनके नेता का नाम था मैक्समिलियन रोबेस्पियर, ठीक है। तो यहां पर यह सवाल पूछेगा जैकोबिन क्लब क्या होता है, आप लिख सकते हैं मैक्समिलियन रोबेस्पियर कौन था, तो भाई जैकोबिन क्लब का नेता था, ठीक है। जैकोबिन क्लब क्या है भाई, जैकोबिन क्लब एक प्रकार का राजनीतिक क्लब है जो कि समाज के कम समृद्ध हिस्से के लोगों को रिप्रेजेंट करता था या कि, या फिर प्रतिनिधित्व करता था। यह चीजें आप बता सकते हैं। अब यहां पर कहता है कि जैकोबिनों के एक बड़े वर्ग ने गोती कामकारों की तरह धारीदार लंबी पतलून पहनने का निर्णय लिया। अब यहां पर देखिए, जो आपको जैकोबिन क्लब के सदस्य थे उन्होंने अपना ड्रेस बना लिया कि भाई देखो हम लोग जब भी कपड़ा पहनेंगे ना, इस प्रकार का कपड़ा पहनकर घूमेंगे। ये एक प्रकार से जैकोबिन क्लब के सदस्यों का कपड़ा होगा। ये आप यहां पर देख सकते हैं, जिसको कि कहा गया सौ कुलात, सौ कुलात कहा जाता था, बिना ब्रीचेस वाला कपड़ा, ठीक है। अब यहां पर आप बोलेगा सर ये कपड़ा बनाने का क्या जरूरत था, ठीक है, कपड़ा बनाने का जरूरत था। कारण क्या था? कारण यह था कि जिस समय में, मतलब फ्रांस की क्रांति से पहले जो समय था, उस समय में यहां पर आपको जो एक प्रकार से कुलीन वर्ग के लोग थे, कुलीन वर्ग के लोग खुद को अलग दिखाने के लिए अलग प्रकार का कपड़ा पहनते थे, समझ गए। तो वहां पर ये जो कपड़ा पहनते थे वो एक अलग प्रकार का होता था, वो आपको आम आदमी नहीं पहन सकता था। तो उनकी सत्ता चली गई है, उनकी पावर खत्म हो गई है, अब हमारी सत्ता है, अब हम शासन करते हैं। ये एक प्रकार से दिखाने का ये कपड़ा प्रतीक था कि अब हम अपना पहचान वाला अपना कपड़ा पहनकर घूमेंगे, समझ गए। तो ये इस चीज को दिखाने के लिए ये कपड़ा एक प्रकार से पहनने के लोगों ने शुरू किया।
अब यहां पर आगे बढ़ते हैं तो आगे यहां पर यही चीज है कि इसलिए जैकोबिनों को सौ कुलात के नाम से जाना गया, जिसका शाब्दिक अर्थ होता है बिना घुटने वाला। सौ कुलात पुरुष लाल रंग की टोपी पहनते थे, पुरुष जो थे वो लाल रंग की टोपी पहनते थे, जो स्वतंत्रता का प्रतीक था, लेकिन महिलाओं को ऐसा करने की अनुमति नहीं थी, महिलाओं को यह अधिकार नहीं दिया गया था। आगे यहां पर क्या कहता है, आगे कहता है कि सन सत्रह सौ बानवे की गर्मियों में जैकोबिनों ने खाद्य पदार्थों की महंगाई एवं अभाव से नाराज पेरिसवासियों को लेकर एक विशाल हिंसक विद्रोह की योजना बना ली। सत्रह सौ बानवे की जो गर्मी थी उस समय में जैकोबिन क्लब के जो सदस्य थे उन्होंने क्या किया, महंगाई और अनाज की कमी को मुद्दा बनाते हुए आंदोलन का तैयारी किया कि हम लोग क्या करेंगे, आंदोलन करेंगे। अब यहां पर 10 अगस्त की सुबह उन्होंने टुलेरिये के महल पर धावा बोल दिया। टुलेरिये एक जगह है जहां पर महल था, जहां पर राजा रहा करता था, उस महल पर धावा बोल दिया गया। राजा के जितने सैनिक थे, रक्षक थे, उनको मार दिया गया और राजा को कई घंटों तक बंदी बना लिया गया। अब यहां पर बाद में क्या हुआ, राजा को बंदी बनाने के बाद जो असेंबली थी उसने शाही परिवार को जेल में डाल दिया। नेशनल असेंबली जो कि चुनाव हुआ था उसकी बात हो रही है, जेल में डाल दिया। इसके बाद नया चुनाव करवाया गया और जब नया चुनाव हुआ उसमें 21 वर्ष से अधिक उम्र वाले सभी पुरुषों, चाहे उनके पास संपत्ति हो या नहीं, उनको मतदान का अधिकार दिया गया। मतलब क्या हुआ, ये लोग इतने ताकतवर हो गए कि चुनाव करवाने का सारे प्रक्रिया चेंज कर दिया, राजा को जेल में डलवा दिया और यहां पर पूरा व्यवस्था बदल दिया फ्रांस का। अब यहां पर जो चुनाव हुए उसमें 21 वर्ष से अधिक उम्र वाले सभी पुरुष वोट दे सकते थे, लेकिन महिलाएं नहीं दे सकती थी। समझ गए? तो यहां पर क्या हुआ, जब यहां पर नया असेंबली जो चुना गया, नया असेंबली चुना गया, इसको क्या नाम दिया गया भैया, कन्वेंशन नाम दिया गया। अब यह भी पूछता है कि भाई कन्वेंशन क्या है। जब यहां पर सत्रह सौ बानवे में जो जैकोबिन क्लब के सदस्यों द्वारा आंदोलन हुआ, उसके बाद जो नई सरकार चुनी गई, नई व्यवस्था के तहत यहां पर जो असेंबली बनी उसी को क्या कहा गया, कन्वेंशन का नाम दिया गया। अब यहां पर आगे कहता है कि सत्रह, सत्रह सितंबर सत्रह सौ बानवे, एक, सॉरी, इक्कीस सितंबर सत्रह सौ बानवे को इसने राजतंत्र का अंत कर दिया और फ्रांस को एक गणतंत्र घोषित किया। मतलब क्या हुआ, मतलब यहां पर राजा की सत्ता समाप्त हो गई, राजतंत्र खत्म हो गया और यहां पर क्या हो गया, यहां पर गणतंत्र की स्थापना हो गई। और यहां पर क्या हो गया, गणतंत्र क्या होता है यह बताया गया है। गणतंत्र सरकार का वह रूप है जहां सरकार एवं उसके प्रमुख का चुनाव करती है।
मतलब मतलब जनता जो है सरकार तो चुनती ही है, लेकिन वहां पर राज्य का, देश का जो प्रमुख होता है वो भी कौन चुनता है? वो भी जनता चुनती है। समझ गए? यह वंशानुगत राजशाही नहीं है, मतलब कि यहां पर राजा का बेटा राजा नहीं होता है, कोई भी चुनाव जीतकर वो गद्दी पर जाकर बैठ सकता है। आप कुछ अन्य गणतांत्रिक देशों के बारे में जानकारी प्राप्त करने की कोशिश करें कि भाई क्या है। जैसे गणतांत्रिक देश हमारा देश भारत हो गया, इसके अलावा चीन भी एक गणतांत्रिक देश है। चीन गणतांत्रिक देश है, लोकतांत्रिक देश नहीं है। गणतांत्रिक देश मतलब सरकार का हेड आम आदमी हो सकता है, ठीक है, लेकिन वहां पर जनता वोट देकर सरकार चुनती है, जी नहीं। समझ गए? तो यहां पर आगे बढ़ें तो आगे यहां पर क्या कहता है? आगे कहता है कि आगे चलकर लुई सोलहवें को न्यायालय द्वारा देशद्रोह के आरोप में मौत की सजा सुना दी गई। 21 जनवरी सत्रह सौ तिरानवे को प्लेस डी लॉ कॉनकॉर्ड में उसे सार्वजनिक रूप से फांसी दे दी गई और जल्द ही रानी मैरी एंटोनिएट को भी वही हश्र हुआ। मतलब कि राजा रानी दोनों को फांसी दे दिया गया, दोनों की मौत हो गई, दोनों खत्म हो गए। अब इसके बाद आता है टॉपिक हमारा तीन दशमलव एक, जिसका नाम क्या है? जिसका नाम है आतंक राज। तीन दशमलव एक क्या है? आतंक राज। तो यहां पर कहता है कि सन सत्रह सौ तिरानवे से सत्रह सौ चौरानवे तक के काल को आतंक का युग कहा जाता है। तो अगर आपसे यह पूछे कि भाई आतंक का काल किस दौर को कहा जाता है फ्रांस में, तो वो कहलाता है सत्रह सौ तिरानवे से सत्रह सौ चौरानवे का। अब पूछिएगा क्यों आतंक का दौर की क्यों कहा जाता है? उसका कारण यह है कि जो नया कन्वेंशन बना था सत्रह सौ बानवे के चुनाव के बाद, वहां पर जो सरकार बनी थी वो जैकोबिन क्लब की जो सदस्य थे वो जीत गए थे, वो सत्ता में आ चुके थे। और यहां पर इनका नेता कौन था? नेता था मैक्सिमिलियन रोबेस्पियर। अब जो रोबेस्पियर था वो सरकार का मुख्य मुखिया बन चुका था, हेड बन चुका था। और यहां पर इसने जिस तरीके से सरकार चलाई है वो बहुत खतरनाक तरीका था। यहां पर इसने क्या किया? नियंत्रण और दंड की सख्त नीति अपनाई। इसके हिसाब से इसको जो भी गणतंत्र और लोकतंत्र का शत्रु लगता था, मतलब जो भी लगता था कि भाई लोकतंत्र नहीं चाहता है, जैसे राजा के पुराने जो एक प्रकार से लोग थे, या फिर जो लोग इसका विरोध करते थे, या फिर जैकोबिन क्लब का विरोध करते थे, सबको यह पकड़ के फांसी दे देता था या फिर मौत के घाट उतार देता था। समझ गए? जैसे यहां पर लिखा है कि ये उसके हिसाब से गणतंत्र के जो भी शत्रु थे, कुलीन एवं पादरी, अन्य राजनीतिक दलों के सदस्य, उसकी कार्यशैली से असहमति रखने वाले पार्टी सदस्य, उन सभी को गिरफ्तार करके जेल में डाल दिया गया और एक क्रांतिकारी न्यायालय द्वारा उन पर मुकदमा चलाया गया। मतलब क्या हुआ? मतलब कि भाई जो पुराना कुलीन वर्ग का व्यक्ति है उसको जेल में डालो, जो पादरी है जेल में डालो, जो उस दूसरी पार्टी का है उसको भी जेल में डालो, और उसकी पार्टी में जो उसके खिलाफ बोलता है उसको भी जेल में डालो। मतलब जो भी आवाज उठाए उसको जेल में डालो, उस पर केस चलाओ, और केस में तय हो अगर उसको दोषी पाया जाए तो उसे गिलेटिन पर चढ़ाकर उसका सर कलम कर दो।
अब ये गिलेटिन क्या है? गिलेटिन एक मशीन है। किस प्रकार का मशीन? भाई सर काटने वाला मशीन, सीधे मुड़ी काटने का काम करता है, समझ गए? तो गिलेटिन का तस्वीर शायद आपकी किताब में यहां पर दिया है कि नहीं दिया है, मेरे ख्याल से नहीं दिया होगा, ठीक है, नहीं दिया है तो मैं आपको दिखा देता हूं गिलेटिन का तस्वीर, क्योंकि गिलेटिन उतना कोई खास ही नहीं, बस ये जान लीजिए कि गिलेटिन एक प्रकार का मशीन है जिस पर सर रखकर सर कलम कर दिया जाता था। तो गिलेटिन का तस्वीर मैं आपको दिखा देता हूं। तो ये जो तस्वीर आप देख रहे हैं ये तस्वीर है गिलेटिन का, गिलेटिन मशीन का। अब इसमें है क्या, इसमें यहां पर ये जो हिस्सा देख रहे हैं ये है ब्लेड। अब इसको, इस ब्लेड को रस्सी के जरिए खींचा जाता था ऊपर, और यहां पर ये जो छेद देख रहे हैं छोटा सा, इसमें जो आदमी है उसको लिटाकर सर रख दिया जाता था। अब सर रखने के बाद यहां पर इस रस्सी को छोड़ दिया जाता था और यह ब्लेड स्पीड में नीचे आता था और यहां पर इस रखे गए व्यक्ति का गर्दन कट जाता था और गर्दन इस झोली में गिर जाता था और आदमी का धड़ वहीं रह जाता था। मतलब कि इस गिलेटिन पर रखने के बाद सर काटकर आदमी को मौत के घाट उतार दिया जाता था। तो इस प्रकार से यह गिलेटिन मशीन काम करता था, जिसके तहत लोगों को क्या किया जाता था, सजा दिया जाता था, मौत की सजा सुना दी जाती थी। अब यहां पर अगर हम लोग आगे बढ़ें तो आगे यहां पर कहता है वही चीज गिलेटिन मशीन के बारे में बताया गया है। अब इसके बाद आगे बढ़ें तो आगे यहां पर कहता है, अब यहां पर रोबेस्पियर सरकार ने कुछ अच्छी चीजें की। अच्छी चीजें मतलब कि उसने सरकार चलाने के लिए, गरीबों की भलाई के लिए बहुत सारी चीजें की थी। तो यहां पर कहता है कि रोबेस्पियर सरकार ने कानून बनाकर मजदूरी और कीमतों की अधिकतम सीमा तय कर दी कि भाई कोई भी चीज कितना मैक्सिमम महंगा बिक सकता है, और साथ में जो यहां पर जो मजदूरी होती है वो कितना हो सकता है, ज्यादा और कम, यो तय कर दिया गया। गोश्त एवं पाव रोटी की राशनिंग कर दी गई कि भाई हर व्यक्ति को इतना इतना अमाउंट में, मतलब जैसे राशनिंग का मतलब होता है कि हर व्यक्ति को पांच पांच किलो मिलेगा, महीना में पांच किलो हर आदमी को मिलेगा। तो ये क्या है, ये एक राशनिंग है। इस प्रकार की व्यवस्था कर दी गई कि हर व्यक्ति को महीना में पांच किलो आटा, पांच किलो चावल, एक किलो मीट, इस प्रकार से पूरा व्यवस्था कर दिया गया। वहां पर किसानों को अपना अनाज शहरों में ले जाकर सरकार द्वारा तय कीमतों पर बेचने के लिए बाध्य किया गया। मतलब जो किसान है क्या करेंगे, वो शहरों में अपना अनाज लेकर जाएंगे, शहरों में जितना सरकार ने तय किया है उतना ही कीमत पर बेचेंगे और उतना ही कीमत पर उनको पैसा मिलेगा। ठीक है। अब यहां पर अपेक्षाकृत महंगे सफेद आटे के इस्तेमाल पर रोक लगा दी गई। सभी नागरिकों के लिए साबुत गेहूं से बनी और बराबरी का प्रतीक मानी जाने वाली समता रोटी खाना अनिवार्य कर दिया गया।
मतलब मतलब जैसे कि आप अगर देखें तो चावल में होता है एक नॉर्मल चावल होता है, सिंपल चावल, और फिर आता है बासमती चावल जो कि महंगा होता है। बासमती चावल महंगा होता है और नॉर्मल चावल सस्ता होता है। उसी प्रकार से आटे में बात करें तो आटा आपको सस्ता होता है, लेकिन आपने मैदा खाया होगा तो मैदा महंगा आता है, ठीक है। तो उसी प्रकार से यहां पर व्यवस्था किया गया कि जो महंगा आटा है वो नहीं बिकेगा, जो सस्ता आटा है उसी से रोटी बनेगा, ब्रेड बनेगा, और वही ब्रेड यहां पर सभी जनता को खाना होगा। कोई भी व्यक्ति महंगा आटा नहीं खाएगा, महंगा कोई चीज नहीं खाएगा, सबको बराबर एक ही खाना खाना होगा। इसके साथ ही बोलचाल और संबोधन में भी बराबरी का आचार व्यवहार लागू करने की कोशिश की गई कि भाई किसी से भी आप अपमानजनक भाषा में बात नहीं करेंगे, सभी लोगों को बराबरी से आपको क्या करना होगा, ट्रीटमेंट देना होगा, ठीक है। परंपरागत मॉन्स्यूर और मदाम के स्थान पर अब सभी फ्रांसीसी पुरुषों और महिलाओं को सितोएन एवं सितोइन नाम से संबोधित किया जाने लगा। मतलब पहले वहां पर मॉन्स्यूर मतलब महाशय, मिस्टर जैसे होता है ना, उसी प्रकार से मदाम होता था मैडम, वहां पर फ्रांस में यूज किया जाता था। तो वो अब नहीं यूज करना है, उसके जगह क्या करना है, आपको सितोएन कहां कहना है, नागरिक, और सितोइन नागरिका मतलब महिला के लिए। तो इस प्रकार से सभी लोगों के लिए बराबरी का कंसेप्ट लागू किया गया कि सभी लोग क्या रहेंगे, बराबरी रहेंगे। और चर्चों को बंद कर दिया गया और उनके भवनों को बैरक या दफ्तर बना दिया गया। फ्रांस में जितने भी चर्च थे उनको बंद कर दिया गया, पूजा वहां पर बंद कर दी गई और वहां पर सभी जितने बिल्डिंग थे चर्च के उनको सेना का बैरक बना दिया गया या फिर कोई दफ्तर बना दिया गया। रोबेस्पियर ने अपनी नीतियों को इतनी सख्ती से लागू किया कि उसके समर्थक भी त्राही त्राही करने लगे। मतलब इतना कड़ाई से सरकार चलाया कि जो समर्थक थे रोबेस्पियर के, उसकी वाहवाही करते थे, वो लोग भी डर कर रहने लगे कि भैया माफ कर दो, गलती हो गया, तुमको राजा बना दिए, तुमको यहां पर हेड बना दिए पार्टी का, हेड सरकार का, माफ कर दो, ऐसे मत करो, बहुत परेशान है भाई। तो अंत में क्या हुआ, जुलाई सत्रह सौ चौरानवे में न्यायालय, न्यायालय द्वारा उसे दोषी ठहराया गया और गिरफ्तार करके अगले ही दिन उसे गिलेटिन पर चढ़ा दिया गया। मतलब जो वो दूसरे लोगों के साथ कर रहा था वही चीज उसके साथ हुआ, उसके ऊपर केस कर दिया गया, उस पर वहां पर कार्रवाई किया गया और गिलेटिन पर चढ़ाकर उसकी हत्या, मतलब एक प्रकार से उसको मौत के घाट उतार दिया गया। अब यहां पर देखिए, ये जो आपको अलग से जानकारी दी गई है, ये वाला स्वतंत्रता क्या है, इसमें बताता है कि स्वतंत्रता क्या है, ये रोबेस्पियर का क्या मानना था, मतलब वो क्या सोचता था, समझ गए। तो ये आप यहां पर देख सकते हैं, ये इसको चाहे तो आप पढ़ सकते हैं। अब यहां पर आगे बढ़े तो आगे हमारे सामने क्या है, आगे यहां पर है डायरेक्टरी शासित फ्रांस।
मतलब यहां पर डायरेक्टरी द्वारा शासन होने वाला फ्रांस। अब यह डायरेक्टरी क्या है, यह चीज समझते हैं। तो यहां पर करता है, कहता है कि देखिए जैकोबिन सरकार जब गिर गई, जैकोबिन सरकार जब खत्म हो गई, जैकोबिन सरकार का पूरा पावर खत्म हो गया, क्योंकि जैसे ही रोबेस्पियर की हत्या हुई, मतलब वो जब मारा गया, वैसे ही उसकी पूरी सरकार गिर गई, खत्म हो गई। तो जब जैकोबिन सरकार का पतन हो गया, तब उसके बाद मध्य वर्ग के संपन्न तबके के पास सत्ता आ गई। मतलब जो मध्य वर्ग के लोग थे उनके पास फिर से ताकत आ गई, आह फिर से आया है, फिर से। अब वहां पर जो गरीब लोग हैं वो लोग एक प्रकार से हताश हो गए, क्योंकि देखिए आप जिस पार्टी को, जिस एक प्रकार से ग्रुप को समर्थन करते थे, उसने बहुत गलती कर दी, गलती करके उसको मौत की सजा भी दे दी गई आपके लीडर को, तो आपके हाथ से सब चीज चला गया। अब यहां पर जो मध्य वर्ग के लोग थे इनके हाथों में सत्ता आ गई और यहां पर इन्होंने नया संविधान बनाया, नया पूरा नियम कानून बनाया। तो नया जो संविधान बनाया इन्होंने, इस नए संविधान के तहत जितने भी संपत्तिहीन तबके के लोग थे उनको फिर से मताधिकार से वंचित कर दिया गया। मतलब कि जितने भी गरीब लोग थे वो फिर से वोट नहीं देंगे। कौन वोट देगा? जो लोग टैक्स देते हैं वही सिर्फ वोट देंगे, ऐसा यहां पर कर दिया गया। अब जो नया संविधान बना इसमें तय किया गया कि एक परिषद नहीं होगा बल्कि दो विधान परिषद होंगे, और दो विधान परिषद होंगे, और साथ में यहां पर कोई एक मुखिया नहीं होगा सरकार का, बल्कि यहां पर पांच सदस्यों वाली एक कार्यपालिका होगी जिसको कि डायरेक्टरी कहा जाएगा। मतलब जैसे हमारे देश में क्या होता है, हमारे देश में होता है प्रधानमंत्री, जो कि सरकार का मुखिया होता है, जो कि सारे डिसीजन लेता है कि भाई यहां पर वो मिनिस्ट्री ये करे, वहां पर वो करे, इस प्रकार से। लेकिन यहां पर क्या व्यवस्था किया गया कि नहीं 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 नहीं, नहीं कोई एक आदमी नहीं होगा। जैसे हमारे यहां प्रधानमंत्री पद है, उसी प्रकार से यहां पर डायरेक्टरी बैठाया गया और बोला गया कि डायरेक्टरी में पांच लोग होंगे और पांच लोग अपनी मिलजुल कर ऑर्डर पास करेंगे और उसके हिसाब से पूरा सरकार चलेगा। समझ गए? अब यहां पर इनको नियुक्त किया गया क्यों भाई? क्योंकि जैकोबिन शासन में क्या हुआ था, वहां पर एक व्यक्ति के पास सारा ताकत आ गया था, सारी सत्ता आ गई थी और वो अपनी तानाशाही से शासन कर रहा था, और उस चीज को दोबारा ना हो, वैसी कोई परेशानी ना हो, इसलिए यहां पर डायरेक्टरी स्थापित किया गया। समझ गए? लेकिन यहां पर जो डायरेक्टरी थी, इसके जो डायरेक्टर थे, इनके बीच में झगड़ा चलते रहता था हमेशा। इनके ये आपस में ही लड़ते रहते थे। अब आपस में लड़ते रहते थे और इनका लड़ाई विधान परिषद से भी चलता था। तो यहां पर दो विधान परिषद थे, विधान परिषद, विधान परिषद, दो विधान परिषद थे और इनके ऊपर कौन था? डायरेक्टरी था। तो डायरेक्टरी के सदस्य आपस में भी लड़ते थे और इन दोनों विधान परिषद से भी लड़ते थे। अब विधान परिषद बार बार बोलता था कि तुम लोग को हटा देंगे, तुम लोग को यहां से हटा देंगे, तुम लोग को भगा देंगे, तुम लोग ठीक से काम करो नहीं तो। तो सबका आपस में झगड़ा चल रहा था।
मतलब ये जो पूरी व्यवस्था बनी ये एक प्रकार से फेल हो रही थी। क्यों भाई? क्योंकि यहां पर कोई भी डिसीजन सही से नहीं हो पाता था, सब लोग आपस में लड़ते रहते थे, अलग-अलग विधान परिषद भी लड़ता था, डायरेक्टरी के लोग भी लड़ते थे, डायरेक्टरी विधान परिषद से भी लड़ता था, विधान परिषद हमेशा इन लोगों को बर्खास्त करने का कोशिश करते रहता था। तो इस वजह से क्या हुआ, पूरा एक राजनीतिक अस्थिरता बनी रही। मतलब सरकार क्या करेगी, क्या नहीं करेगी, क्या होना चाहिए, क्या नहीं होना चाहिए, कुछ तय नहीं है भाई, सब लोग आपस में लड़ने में लगे हुए हैं। तो इस प्रकार से यहां पर परेशानी बनी रही और इसी चीज की वजह से, इसी परेशानी की वजह से जो नेपोलियन बोनापार्ट था वो काफी सफल हुआ अपने आप को आगे ले जाने में, और ये आगे चलकर सैनिक तानाशाह बन गया। क्या बन गया? सैनिक तानाशाह बन गया। और उसके सफल होने का एक सबसे बड़ा कारण यह था कि फ्रांस में डायरेक्टरी का शासन था और यहां पर कोई भी डिसीजन ठीक से नहीं ले पा रहा था। तो भाई नेपोलियन आया और उसने सारी सत्ता को अपने कंट्रोल में ले लिया। आगे कहता है कि सरकार के स्वरूप में इन सभी परिवर्तनों के दौरान स्वतंत्रता, विधि सम्मत समानता, बंधुत्व प्रेरक आदर्श बने रहे। इन मूल्यों ने आगामी सदी में न सिर्फ फ्रांस बल्कि बाकी यूरोप के राजनीतिक आंदोलनों को भी प्रेरित किया। अब यहां पर आपने अलग-अलग चीजें देखी, अलग-अलग सरकारें बनी, अलग-अलग चीजें हुई, लेकिन एक चीज ध्यान रखिए कि जो भी आंदोलन हुआ, जो भी सरकार बना, उस सभी सरकारों ने स्वतंत्रता को मायने रखा कि हाँ भैया स्वतंत्रता देश में होना चाहिए, विधि सम्मत समानता भी होना चाहिए और कानून के समक्ष बराबरी होनी चाहिए, बंधुत्व होनी चाहिए। ये सभी विचार को लेकर ही सभी सरकार चले और इन्हीं विचारों के तहत सारे काम हुए। अब यहां पर एक प्रकार से जो फ्रांसीसी क्रांति का दौर था वो अंत है, यहीं तक है, यहीं तक फ्रांसीसी क्रांति हुई। अब आगे यहां पर आगे टॉपिक है दूसरा टॉपिक क्या है भाई, क्या महिलाओं के लिए भी क्रांति हुई? इसी चीज की हम महिलाओं की अब हम बात करेंगे, लेकिन यहां पर इसको मैं क्या करता हूं, थोड़ा सा समराइज कर देता हूं कि कैसे कैसे कौन कौन सी घटनाएं हुई। अब यहां पर घटनाओं में बात करें तो जरा सा मैं यहां पर इसको साफ कर लेता हूं और फिर से बारी बारी से बात करता हूं। तो सबसे पहली घटना क्या थी फ्रांसीसी क्रांति में भाई? तो सबसे पहली घटना जो है वो 14 जुलाई सत्रह सौ नवासी, सत्रह सौ नवासी में क्या हुआ, घटना हुआ, क्या हुआ, फ्रांसीसी क्रांति यानी बास्तील के किले पर हमला हुआ, ठीक है। और यहीं से आप कह सकते हैं कि भाई एक प्रकार से शुरुआत हुई। इसके बाद सत्रह सौ इक्यानवे में क्या हुआ, सत्रह सौ इक्यानवे में यहां पर क्या हुआ, संविधान बनकर तैयार हो गया। मतलब कि सत्रह सौ नवासी के क्रांति के बाद जो नेशनल असेंबली बनी थी उसने संविधान बनाकर तैयार कर लिया, फ्रांस संवैधानिक राजतंत्र बन गया और यहां पर लोकतंत्र आ गया, ठीक है। अब इसके बाद सत्रह सौ बानवे में क्या हुआ, सत्रह सौ बानवे में यहां पर लोकतंत्र जो है स्थापित था ही, लेकिन अब यह देश फ्रांस यानी कि क्या बन गया, गणतंत्र बन गया। संवैधानिक राजतंत्र को समाप्त कर दिया क्रांति करके, और वहां पर राजा को कैद कर लिया गया, खत्म कर दिया गया। अब यहां पर इसके बाद सत्रह सौ तिरानवे से सत्रह सौ, सत्रह सौ चौरानवे के दौर को क्या कहते हैं, आतंक का राज कहते हैं, क्योंकि यहां पर रोबेस्पियर सरकार का शासन था। और उसके बाद आगे चलकर सत्रह सौ चौरानवे से निन्यानवे तक किसका शासन था, डायरेक्टरी का शासन था। तो ये शॉर्ट में मैंने बताया, वैसे पूरा चैप्टर तो आप अच्छे से पढ़ ही चुके हैं। अब इसके बाद यहां पर हमारे सामने टॉपिक आता है, टॉपिक है महिलाओं के बारे में कि क्या महिलाओं के लिए भी क्रांति हुई, मतलब जो महिलाएं थी उनने उन्होंने कुछ अलग क्रांति किया या फिर इसी क्रांति में उन्होंने कैसे शामिल हुआ, कैसे उन्होंने क्या किया, ये सारी चीजें अब हम यहां पर बात करने वाले हैं। तो महिलाओं के अगर बारे में हम बात करें तो ऊपर जब भी हमने फ्रांसीसी आंदोलन या फिर फ्रांसीसी क्रांति की बात की तो उस समय में जितने बढ़ चढ़कर पुरुष शामिल थे आंदोलन में, उतने ही बढ़ चढ़कर महिलाएं भी शामिल थीं। आपने ऊपर देखा था कि भाई महिलाएं जो थी वो क्या कर रही थी, पूरी तरीके से शामिल थी, परिवार चला रही थी और भी चीजें कर रही थी। जो भी आंदोलन में पुरुष कर रहे थे वो आंदोलन में महिलाएं भी कर रही थी। मतलब ये आपको समझना है कि फ्रांसीसी क्रांति जो हुई थी वो पुरुषों ने नहीं की थी बल्कि फ्रांस की जनता ने की थी, और जनता में महिलाएं भी आती हैं और महिलाएं भी काफी बढ़ चढ़ बढ़ चढ़कर शामिल थी। अब यहां पर यही चीज कहता है कि महिलाएं शुरू से ही फ्रांसीसी समाज में इतने अहम परिवर्तन लाने वाली गतिविधियों में सक्रिय रूप से शामिल थी। यानी शुरुआत से ही जो महिलाएं थी आंदोलन में बढ़ चढ़कर शामिल थी। उन्हें उम्मीद थी कि उनकी भागीदारी क्रांतिकारी सरकार को उनकी जीवन सुधारने हेतु ठोस कदम उठाने के लिए प्रेरित करेगी। जो महिलाएं थी वो आंदोलन कर रही थी, लेकिन जब भी कोई कानून बनता था, जब भी कोई संविधान बनता था, तो उनको कोई हक या फिर बराबरी नहीं दी जाती थी। महिलाओं की यह चाह थी कि वो अगर आंदोलन में बढ़ चढ़कर सामने आ रही हैं तो जो उनके जीवन में तकलीफें हैं उसको दूर करने के लिए सरकार काम करे, साथ में जो उनको राजनीतिक हक मिलना चाहिए जो पुरुषों को मिला हुआ है वो महिलाओं को भी मिले। अब यहां पर कहता है कि देखिए तीसरे स्टेट की जो महिलाएं हुआ करती थी वो महिलाएं जो होती थी वो जीविका निर्वाह के लिए काम करती थी। मतलब ये जो महिलाएं थी तीसरे स्टेट की वो घर बैठकर घर नहीं संभालती थी, बल्कि वो बाहर जाकर नौकरी करती थी, पैसे कमाती थी ताकि वो परिवार चला सके। जैसे उदाहरण के लिए महिलाएं सिलाई बुनाई करती थी, कपड़ों की धुलाई का काम करती थी, बाजारों में फल फूल सब्जियां बेचने का काम करती थी, या फिर संपन्न घरों में घरेलू काम करती थी। इस प्रकार के काम करके महिलाएं जो है वो पैसे भी कमाती थी। वहां पर महिलाएं घर में बैठने का काम नहीं करती थी। इसके अलावा बहुत सारी महिलाएं वैश्यावृत्ति भी करती थी। अधिकांश महिलाओं के पास पढ़ाई लिखाई तथा व्यवसायिक प्रशिक्षण के मौके नहीं थे।
मतलब महिलाएं बाहर जाकर काम तो करती थी, लेकिन उनके पास पढ़ने लिखने का मौका नहीं था, यह सुविधा उनको नहीं थी, या फिर व्यवसायिक वो प्रशिक्षण नहीं ले सकती थी कि कैसे व्यवसाय चलाना है, क्या करना है, वो ये सीख नहीं सकती थी। केवल जो कुलीन परिवार थे वहां की जो लड़कियां होती थीं और तीसरे स्टेट के जो अमीर परिवार होते थे, सिर्फ वहां की लड़कियां कॉन्वेंट स्कूल में पढ़ने पाती थी। मतलब समझ रहे हैं, मतलब कि देखिए जो फ्रांस का समाज है वहां की जो महिलाएं हैं वो महिलाएं घर में नहीं बैठती हैं, केवल घर संभालने का काम नहीं करती हैं, बल्कि वो बाहर जाकर पैसे कमाती हैं, बाहर जाकर नौकरी करती हैं, पैसे कमाकर घर भी चलाती हैं और उसके साथ ही जब आंदोलन होता है तो उस आंदोलन में भी शामिल होती हैं। आपने ऊपर देखा था कि भाई 14 जुलाई के दिन क्या हुआ था कि जो बेकरी थी वहां पर हमला किसने किया था, महिलाओं ने किया था बेकरी के ऊपर, महंगाई की वजह से, घंटों लाइन में खड़े होने की वजह से। तो महिलाएं हर कदम पर पुरुषों के साथ आंदोलन में शामिल थी, ठीक है। और यहां पर कहता है कि जो महिलाएं पढ़ती थी, मतलब बहुत सारी महिलाएं जो तीसरे स्टेट की थी, गरीब परिवारों से आती थी, वो तो पढ़ नहीं पाती थी, लेकिन जो कुलीन परिवार की महिलाएं लड़कियां होती थी या धनी परिवारों के जो लड़कियां होती थी वो वो कॉन्वेंट स्कूल में पढ़ तो रहती थी, लेकिन उसके बाद भी उनको आजादी नहीं होती थी, वो जाकर उनकी शादी कर दी जाती थी, उनको एक प्रकार से शादी करके लड़के के घर भेज दिया जाता था, वहां घर में रहती थी और वहां पर वो अपने पालन पोषण वगैरह का काम करती थी। आगे कहता है कि कामकाजी महिलाओं को अपने परिवार का पालन पोषण भी करना पड़ता था, जैसे खाना पकाना, पानी लाना, लाइन लगकर पावरोटी लाना, बच्चों की देखरेख आदि करना, उनकी मजदूरी पुरुषों की तुलना में कम होती थी। अब जो महिलाएं होती थी, जो काम करने वाली महिलाएं होती थी, वो बाहर जाकर काम तो करती थी, साथ में वे वो अपने परिवार को भी संभालती थी, अपने बच्चों के लिए वो खाना भी बनाती थी, पानी भी लाती थी, पाव रोटी लाने के लिए वो लाइन में भी जाकर लगती थी, और भी तरीके के काम करती थी। लेकिन जब वो कहीं नौकरी करने जाती थी तो उनका जो वेतन होता था वो पुरुषों की तुलना में कम दिया जाता था। मतलब कि पुरुषों को अगर सौ रुपए वेतन मिल रहा है तो महिलाओं को सत्तर रुपए, पचास रुपए, साठ रुपए ऐसे मिलता था। आगे यहां पर कहता है कि महिलाओं ने अपने हितों की हिमायत करने और उन पर चर्चा करने, करने के लिए खुद के राजनीतिक क्लब शुरू कर दी और अखबार निकाले। मतलब महिलाओं ने देखा कि भाई हमारी बात पुरुष नहीं कर रहे हैं, जितने भी यहां पर क्लब बने हुए हैं वो वहां पर पुरुषों का कब्जा है, महिलाएं वहां पर जा नहीं सकती हैं, बात नहीं कर सकती हैं, कुछ भी नहीं कर सकती हैं, महिलाओं को क्या जरूरत है, क्या चाहिए, कोई देख नहीं रहा है। तो महिलाओं ने अपना खुद का राजनीतिक क्लब शुरू कर दिया, अपने खुद के अखबार निकालना शुरू कर दिया और इसी प्रकार से फ्रांस के अलग-अलग शहरों में करीब साठ क्लब ऐसे थे जो कि महिलाओं के थे और महिलाओं के लिए थे। समझ गए? अब उसमें से सबसे जो पॉपुलर था, सबसे फेमस था, वो था the society of revolutionary and republican women.
समझ गए? ये सबसे फेमस, सबसे पॉपुलर क्लब था, महिलाओं का क्लब था। अब यहां पर यह जो क्लब था, इनकी एक प्रमुख मांग, मतलब यह क्लब नहीं, महिलाओं की एक प्रमुख मांग थी कि महिलाओं को पुरुषों के समान राजनीतिक अधिकार प्राप्त हो। इसका क्या मतलब है? मतलब है कि हमने ऊपर देखा कि जब भी सरकार को पावर एक प्रकार से मिला, जब भी संविधान बना फ्रांसीसी में, फ्रांस में क्रांति के दौरान, तो वहां पर पुरुषों को तो वोटिंग अधिकार दिया गया, लेकिन महिलाओं को नहीं मिला। पुरुष जो थे वो नेशनल असेंबली में बैठ सकते थे, कन्वेंशन में बैठ सकते थे, लेकिन महिलाओं को यह आजादी नहीं दी गई, महिलाओं को कुछ भी हक नहीं था। तो महिलाएं इस प्रकार के राजनीतिक अधिकार की मांग कर रही थी। अब यहां पर जब सत्रह सौ इक्यानवे में संविधान बना तो वहां पर भी महिलाओं को निराशा का सामना करना पड़ा, क्योंकि आंदोलन में वो बढ़ चढ़कर शामिल थी। लेकिन जब यह संविधान बना सत्रह सौ इक्यानवे में, तब उन्हें निष्क्रिय नागरिक घोषित कर दिया गया। ये लोग वोट नहीं दे सकते थे, असेंबली में जाकर बैठ नहीं सकते थे, राजनीतिक पद पर संभाल बैठ नहीं सकते थे, कुछ भी नहीं कर सकते थे। अब इनका मानना था कि ये जो भाई सरकार बनी है, इनमें कुछ एक प्रकार से आजादी मिले, कुछ छूट मिले, एक प्रकार से इनकी बात सुनी जाए। अब यहां पर आगे चलकर जो क्रांतिकारी सरकार बनी, मतलब जो क्रांति के बाद जो सरकार बनी, उसमें प्रारंभिक वर्षों में महिलाओं के जीवन की सुधारने के लिए कुछ कानून लाए गए, कुछ सुधार किए गए। जैसे सरकारी विद्यालयों की जब स्थापना हुई तो वहां पर लड़कियों के लिए स्कूली शिक्षा को अनिवार्य कर दिया गया कि मतलब हर बच्ची को स्कूल जाना जरूरी है, पढ़ाई करना जरूरी है। साथ में यहां पर अब जो लड़कियां हैं वो अपनी मर्जी से शादी कर सकती थी और साथ में पिता जो है लड़कियों को उनकी मर्जी के खिलाफ शादी करने के लिए बाध्य नहीं कर सकते थे। शादी को एक स्वैच्छिक अनुबंध माना गया, मतलब कि पुरुष और महिला के बीच में एक प्रकार का अनुबंध, एक कॉन्ट्रैक्ट, कि कोई भी इसमें से एक प्रकार से जाकर इस पंजीकरण को तोड़ सकता है, यानी कि तलाक ले सकता है, और दोनों लोग अपनी मर्जी से शादी करेंगे, शादी में शामिल होंगे। और यहां पर शादियों का पंजीकरण किया जाने लगा, मतलब हर शादी को सरकार अपने पास रजिस्टर करने लगी। और यहां पर तलाक जो थी उसके लिए कानून बना दिया गया कि लड़का लड़की दोनों में से जो चाहे तलाक ले सकता है, कोई उसमें जोर जबरदस्ती नहीं है। अब यहां पर महिलाएं जो थी वह व्यवसायिक प्रशिक्षण भी ले सकती थी और साथ में कलाकार बन सकती थी और छोटे मोटे व्यवसाय भी चला सकती थी। कब भाई? जब क्रांतिकारी सरकार आई थी उस समय में, ठीक है। अब आगे कहता है कि फिर भी राजनीतिक अधिकारी अधिकारों के लिए महिलाओं का संघर्ष जारी रहा। मतलब कि महिलाओं को जो राजनीतिक अधिकार चाहिए था वो उनको नहीं मिला, बाकी सारी चीजें मिल गई, वो चीजें नहीं मिली जो कि वो सबसे ज्यादा चाहती थी, यानी कि राजनीतिक अधिकार।
जब आतंक राज आया, यानी कि रॉबेस्पियर की जब सरकार बनी, तो यहां पर जितने भी महिला क्लब थे इनको बंद कर दिया गया और इनकी राजनीतिक गतिविधियों पर प्रतिबंध लगा दिया गया और जो भी एक प्रकार से फेमस लीडर थी, फेमस नेता थी महिलाओं की, उनको गिरफ्तार कर लिया गया और जो उनमें से सबसे बड़ी थी उनको फांसी पर चढ़ा दिया गया। उदाहरण के लिए यहां पर यह स्रोत च जो है, इसमें क्रांतिकारी महिला ओल, ओल्म्स दे गुज के बारे में है। इनका देखिए, इनको फांसी पर चढ़ाया गया था, आप चाहे तो इनको पढ़ सकते हैं। अब यहां पर यह जो आंदोलन है यह जारी रहा महिलाओं का, क्योंकि महिलाओं को अभी भी मताधिकार नहीं मिला था और साथ में समान वेतन नहीं मिला था। तो यह जो आंदोलन था यह अगले सदी तक जारी रहा और आगे चलकर महिलाओं को 1946 में, कब? 1946 में फ्रांसीसी क्रांति हुई थी सत्रह सौ नवासी में, और यहां पर महिलाओं को वोट देने का अधिकार फ्रांस में कब मिला? 1946 में, हमारे देश के आजाद होने से एक साल पहले। और सोचिए कि इसके एक साल बाद हमारा देश आजाद हुआ और आजाद होने के साथ ही हमारे देश ने देश के हर एक नागरिक को, चाहे वो लड़का हो लड़की हो कोई हो, सबको वोट देने का अधिकार दिया था। समझ गए? तो यहां पर 1946 में जाकर एक प्रकार से क्या हुआ, यहां पर महिलाओं को वोट देने का अधिकार प्राप्त हुआ। अब यहां पर आगे बढ़े तो आगे यहां पर हमारे सामने ये टॉपिक वगैरह देख सकते हैं कि बेकरी की दुकान में महिलाएं जो है कतार बनाकर खड़ी हैं ताकि उनको ब्रेड वगैरह मिल सके अपने परिवार के लिए। इसके बाद आगे बढ़ते हैं तो आगे हमारे सामने है टॉपिक दास प्रथा का उन्मूलन, यानी कि हम अब समझने वाले हैं कि जो फ्रांस में क्रांति हुई उसकी, उसका असर दास प्रथा पर क्या पड़ा। अब यह दास प्रथा क्या होता है? दास प्रथा का मतलब है कि लोग जो थे वो गुलाम रखते थे। मतलब जैसे हम यहां पर कोई मशीन खरीदते हैं, बेचते हैं, कुछ भी खरीदते बेचते हैं, वैसे लोग लोगों को गुलाम बनाकर रखते थे और उनकी खरीद बिक्री करते थे। और वो जो गुलाम होता था वो अपने मालिक का गुलाम होता था, अपने मालिक के कहे गए बात को ही एक प्रकार से फॉलो करता था, उसकी मर्जी के खिलाफ वो कुछ नहीं कर सकता था। मतलब ये बहुत डिटेल चीज है। मतलब शॉर्ट में समझिए कि भाई गुलाम वहां पर रखते थे कि लोग जो हैं उनको गुलाम बनाकर, ठीक है। अब ये गुलाम लोग बनते कहां थे भाई? जितने भी आपके उपनिवेश थे, उपनिवेश मुख्यतः जो अफ्रीका के उपनिवेश थे, वहां पर से लोगों को लाया जाता था पकड़ के और उनको बेच दिया जाता था किसी व्यापारी को जो कि उनको मजदूर के रूप में काम करवाता था उनसे। तो ये यहां पर दास प्रथा के बारे में है। अब यहां पर उस पर क्या असर पड़ा? अब यहां पर एक चीज कहता है कि फ्रांसीसी उपनिवेशों में दास प्रथा का उन्मूलन जैकोबिन शासन के क्रांतिकारी सामाजिक सुधारों में से एक था। अब यहां पर कहता है कि जो कैरिबियाई उपनिवेश थे, कैरिबियाई उपनिवेश कहने का मतलब क्या है? जो कैरिबियन आइलैंड का समूह है। अब कैरिबियन आइलैंड कहां है तो उसको अगर मैं आपको दिखाऊं तो यहां पर मैं एक सेकेंड दिखाता हूं आपको। ये देखिए, ये आप यहां पर आएंगे तो यहां पर देखिए अमेरिका है आपका, यह है यूएसए, यूएसए के नीचे है मैक्सिको। इसके पास ये जो आइलैंड का समूह है, द्वीप समूह है, ये आपका कैरिबियन द्वीप समूह कहलाता है। आपको दिख नहीं रहा होगा तो मैं इसको जरा सा जूम कर देता हूं। तो यहां पर आप देखें तो यहां पर ये क्या है, ये हमारा है कैरिबियन द्वीप समूह, जो कि यूएसए के थोड़ा सा नीचे यह द्वीप समूह है ना, यही हमारा कैरिबियन द्वीप समूह कहलाता है, ठीक है। तो इसके बाद अगर हम आगे बढ़ें तो यहां पर जो देश हैं जैसे मार्टिनिक, गुडलोप और सैन डोमिंगो, यहां पर जो तंबाकू, नील, चीनी, कॉफी जैसी वस्तुओं की खेती होती थी यहां से, और यहीं से यूरोप में यानी कि फ्रांस वगैरह में जाकर बिकता था। तो यहां पर मजदूरों की जरूरत होती थी। अब मजदूरों की जरूरत होती थी तो यहां पर मजदूर कहां से आएंगे भाई? तो जो फ्रांस के लोग थे वो इन इलाकों में जाकर काम करना नहीं चाहते थे, यहां पर ये लोग आकर काम करना नहीं चाहते थे। इस वजह से यहां पर क्या हो गया, श्रम की कमी हो गई, मजदूरों की कमी हो गई। अब मजदूरों की कमी पूरी करने के लिए जो यूरोप के लोग थे वो यहां पर यूरोप से जाकर अफ्रीका जाते थे, वहां से लोगों को पकड़ कर लाते थे। जो अफ्रीका के लोग होते हैं ना, जिनका एक प्रकार से चमड़े का रंग काला होता है, जिनको ब्लैक कहा जाता है यूएसए में, तो यूएसए में आप जाएंगे तो यह बहुत बड़ा मुद्दा है। क्यों बहुत बड़ा मुद्दा है? क्योंकि यूएसए में जो आज के समय में जो काले लोग हैं, ब्लैक लोग हैं, वो मुख्यतः उसी समय के आए लोग हैं, उनके पूर्वज को गुलाम के रूप में वहां लाया गया था। इस वजह से यह बहुत बड़ा मुद्दा है यूएसए में दास प्रथा का। अब यहां पर क्या होता था, जो यूरोप के लोग होते थे ये जाते थे अफ्रीका, अफ्रीका से लोगों को, गुलामों को खरीद कर या फिर पकड़ कर लाते थे, इनको लाकर अमेरिका में या फिर जो आपके कैरिबियन द्वीप समूह है यहां पर जो व्यापारी होते थे जो कि बगान चलाते थे उनको बेच देते थे। और वहां पर जो बेचे हुए जो लोग थे, जो गुलाम थे, वो वहां पर मजदूरी का काम करते थे। और यहां पर दास की जो कमी होती थी, एक प्रकार से जो श्रम की कमी होती थी, उसको पूरा किया जाता था। अब यहां पर समझिए, इस चीज को समझने के लिए फिर से आपको मैप देखना जरूरी होगा। अब यहां पर मैप देखने की बात करें तो यहां पर किन इलाकों की बात हो रही है, यहां देखिए, यहां है यूएसए और इसके बाद यहां है यूरोप और यहां है आपका क्या, यहां है अफ्रीका। यहां से लोग यूरोप से आते थे अफ्रीका, अफ्रीका से लोगों को पकड़ते थे और पकड़ने के बाद क्या करते थे, पकड़ने के बाद मतलब पकड़ने का मतलब कि वहां के लोग कुछ व्यापारी होते थे जो कि लोगों को पकड़कर बेचते थे। यहां पर जो ये व्यापारी होते थे और मतलब देखिए यहां पर बात है कि कुछ व्यापारी यही व्यापार करते थे। क्या व्यापार? गुलामों का व्यापार। यहां से लोगों को खरीदा, यहां पर जाकर बेच दिया अमेरिका के इन द्वीपों में या फिर और भी जगहों पर बेच दिया। यहां पर मजदूरी से काम करवाया, काम करवाया तो फिर यहां पर जो सामान उगा वो कहां गया, यूरोप गया। यूरोप से फिर व्यापारी यहां गए, गुलाम पकड़कर यहां लाया, गुलाम ने यहां काम किया, यहां से फिर सामान जो उगा, जो भी चाय कॉफी चीनी जो भी उगना है उगा, और वो फिर यूरोप गया। इस प्रकार से एक प्रकार का त्रिकोणीय व्यापार यहां पर चलता था।
तो यहां पर क्या हुआ कि जब रोबेस्पियर की सरकार बनी तो रोबेस्पियर की सरकार ने क्या किया, ये जो दास प्रथा था इसको समाप्त कर दिया। जब रोबेस्पियर की सरकार बनी तो इस दास प्रथा को समाप्त कर दिया। क्यों समाप्त कर दिया? क्योंकि जो रोबेस्पियर की सरकार थी उसका कहना था कि जो एक इंसान की आजादी है वो सिर्फ हमारे फ्रांस में नहीं होगी, बल्कि जो फ्रांस के बाहर फ्रांस के उपनिवेश हैं वहां पर भी इस चीज को लागू किया जाएगा। समझ गए? अब जब सत्रहवीं सदी की शुरुआत हुई थी उसी समय में यह दास व्यापार शुरू हुआ था, मतलब गुलामों का व्यापार शुरू हुआ था। आगे चलकर यह जो पूरा व्यवस्था था यह काफी बढ़ गया और यहां पर बहुत बड़े-बड़े व्यापारी जो थे इसमें शामिल हो गए थे। यहां पर जैसे कहता है कि जो फ्रांसीसी सौदागर होते थे ये बोर्दे या नानते बंदरगाह पर जाते थे, वहां से सॉरी बोर्दे या नानते बंदरगाह से अफ्रीका तट पर जहाज ले जाते थे। ये दोनों फ्रांस में ही है, समझ गए। फ्रांस से अफ्रीका जाते, वहां से स्थानीय सरदार से दास खरीदते थे। दास खरीदने का मतलब लोगों को खरीदते थे और फिर उनको दाग कर और हथकड़ियां डालकर अटलांटिक महासागर के पार कैरिबियाई देशों तक तीन माह लंबी समुद्री यात्रा के लिए जहाजों में ठूंस दिया जाता था। सोचिए, आपको लग रहा होगा कि यह बहुत हल्का चीज हो रहा है, बहुत हेवी चीज है। यहां पर क्या किया जाता था? दागा जाता था, मतलब शरीर पर दाग लगाया जाता था। कैसे? पेन से लिख के जी नहीं, लोहे को गर्म करके या फिर उस प्रकार की, मतलब जो भी अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग व्यवस्था इस्तेमाल होती थी वहां पर। और फिर इनको हथकड़ियां पहनाकर ऐसे पूरा ठूंस कर यहां पर जो अटलांटिक महासागर है उसको पार करने के लिए पानी के जहाज में डाल दिया जाता था। अब यहां से अफ्रीका से आपको इस द्वीप पर जाने में जानते हैं कितना समय लगता था? तीन महीने का समय लगता था। तीन महीने तक ये जो दास होते थे, गुलाम होते थे, ये एक प्रकार से जानवरों की तरह ठूसे हुए होते थे जहाज के अंदर, और इनको खुले में घूमने की आजादी नहीं होती थी। ऐसे चेन बांधकर, ऐसे बांधकर और इनको ठूस दिया जाता था और ऐसे इनको यहां तक ले जाया जाता था और यहां पर जो आपके जो बगान मालिक होते थे उनको बेच दिया जाता था। ठीक है, दास श्रम के बल पर यूरोपीय बाजारों में चीनी, कॉफी, नील की बढ़ती मांग को पूरा करना संभव हुआ। समझ गए? ठीक है, तो समझ गए दास व्यापार कैसे होता था, क्या स्थिति थी। रोबेस्पियर आया तो उसने क्या किया, दास प्रथा को समाप्त कर दिया। लेकिन यहां पर आगे कहता है कि 18वीं सदी में फ्रांस में दास प्रथा की ज्यादा निंदा नहीं हुई। मतलब जब फ्रांसी फ्रांसीसी क्रांति वगैरह हुआ या फिर उसके पहले तक दास प्रथा के बारे में उतना ज्यादा चर्चा नहीं हुआ, उतना ज्यादा बा, बात नहीं हुआ। उसका कारण यह था कि वहां पर इसके ऊपर पहले तो शुरुआत में कोई ध्यान देना नहीं चाहता था, क्योंकि कुछ व्यापारी थे जो कि इसमें शामिल थे। बाद में चलकर जब यहां पर सरकार वगैरह बन गई, क्रांतिकारी सरकार बन गई, तो वहां पर बहुत लंबा लंबा बहस हुआ कि भाई जो हम आजादी की बात करते हैं, क्या वो आजादी सिर्फ फ्रांस में होनी चाहिए या फिर फ्रांस के बाहर दूसरे उपनिवेशों में भी होनी चाहिए जहां पर हमने कब्जा किया है, जहां हमने गुलाम लोगों को बनाया है। तो यहां पर क्या है कि दास व्यापार को कोई खत्म नहीं कर सकता था या फिर करना नहीं चाहता था। कारण यह था कि यहां पर बहुत सारे फ्रांस के व्यापारी थे जो कि दास व्यापार में शामिल थे और वो बहुत बड़े व्यापारी थे। इनको कोई भी नाराज नहीं करना चाहता था, इसलिए कोई भी असेंबली में कानून पारित नहीं किया गया। लेकिन जब सत्रह सौ चौरानवे में जो कन्वेंशन थी, यानी कि जो रोबेस्पियर की सरकार थी, उसने क्या किया, फ्रांसीसी उपनिवेशों में सभी दासों की मुक्ति का कानून पारित कर दिया। मतलब क्या कि सभी दास जो थे उनको आजाद घोषित कर दिया कि जाओ आजाद हो, तुम अब गुलाम नहीं हो, ठीक है। लेकिन यह जो कानून था यह ज्यादा लंबे समय तक नहीं चलने पाया। दस वर्ष के बाद जब नेपोलियन आया तो नेपोलियन ने करीब 1804 में दास प्रथा को फिर से चालू कर दिया गया और फिर से यहां पर क्या कर दिया गया, लोगों को गुलाम बनाया गया और लोगों को एक प्रकार से गुलाम का व्यापार होने लगा। और अंत में जाकर 1848 में यहां पर फ्रांसीसी उपनिवेशों से यह जो दास प्रथा थी इसको समाप्त किया गया। अब यहां पर आगे बढ़ें तो आगे हमारे सामने चैप्टर का टॉपिक है, टॉपिक का नाम है क्रांति और रोजाना जिंदगी। मतलब कि क्रांति की वजह से रोज की जिंदगी पर क्या फर्क पड़ा। तो यहां पर कहता है कि क्या राजनीति लोगों के पहनावा, उनकी बोलचाल अथवा उनके द्वारा पढ़ी जाने वाली पुस्तक को बदल सकती है? तो हां जी हां, बदल सकती है। कैसे बदल सकती है हम यहां पर समझने वाले हैं। कहता है कि सत्रह सौ नवासी के बाद वर्षों में फ्रांस के पुरुषों, महिलाओं और बच्चों के जीवन में ऐसे अनेक परिवर्तन आए। मतलब कि लोगों की जो जिंदगी थी, दैनिक जीवन, बोलने का तरीका, पहनने का तरीका, जीने का तरीका, सब चीजें बदल गई। कैसे बदल गई सब समझते हैं। तो यहां पर कहता है कि क्रांतिकारी सरकारों ने कानून बनाकर स्वतंत्रता और समानता के आदर्शों को रोजाना की जिंदगी में उतारने का प्रयास किया। मतलब यहां पर एक देखिए विचार होता है कि हम लोग स्वतंत्र हैं, एक हो, विचार होता है कि हम लोग समान हैं, सभी लोग बराबर हैं। लेकिन यहां पर क्या हुआ, जो क्रांतिकारी सरकार थी वो कानून बनाकर जबरदस्ती लोगों से समानता को फॉलो करने के लिए और साथ में स्वतंत्रता को फॉलो करने के लिए बात करती थी। मतलब हर चीज के लिए क्या करती थी, कानून तैयार कर देती थी, ठीक है। यहां पर कहता है कि बा, बास्तिल के विध्वंस के बाद सत्रह सौ नवासी की गर्मियों में जो सबसे महत्वपूर्ण कानून अस्तित्व में आया वह था सेंसरशिप की समाप्ति। एक जो सबसे बड़ा बदलाव आया फ्रांस में वो था कि सेंसरशिप फ्रांस से समाप्त हो गया। पहले क्या होता था, जब राजा का शासन था तो कोई भी आप किताब छापना चाहते हैं, कोई भी लेख लिखना चाहते हैं, तो पहले राजा का एक विभाग होता था सेंसरशिप का, उससे आपको परमिशन लेना होता था और वहां पर सभी चीजें छपने से पहले एक प्रकार से सेंसर वो चीजें की जाती थी। सेंसरशिप कहने का मतलब है कि राजा के आप खिलाफ नहीं बोल सकते हैं, आप सरकार को बुरा भला नहीं कह सकते हैं और वैसी चीजें नहीं लिख सकते हैं जिससे राजा का मजाक उड़े, सरकार का मजाक उड़े, तो वो चीजें नहीं छप सकती थी। लेकिन जब यहां पर आ, सरकार बन गई, राजतंत्र खत्म हो गया, तो लोगों को अभिव्यक्ति की आजादी मिल गई। तो अब यहां पर एक प्रकार से फ्रांस के शहरों में अखबार, पर्चे, पुस्तक, मतलब बाढ़ आ गया। जो जिसको जो मन है वो लिख रहा है, जिसको जो मन है वो बोल रहा है, जिसका बुराई करना है कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, जो करना है कर सकते हो। अब इससे क्या हुआ कि जो भी चीजें थी वो अब तुरंत अखबारों में छप जाती थी, पर्चे बन जाती थी, पुस्तकें बन जाती थी। वो शहरों में तो पढ़े जाते थे, साथ में गांव के लोग भी उसको पढ़ने लगे, गांव के लोगों तक भी ये बातें पहुंचने लगी। अब यहां पर प्रेस की स्वतंत्रता का मतलब क्या हो गया? मतलब कि कोई भी चीज हो रहा है घटना में, मतलब हाल फिलहाल में कुछ भी हुआ उसके बारे में अपने मन की बात लोग कह सकते थे। जो भी रिपोर्टर थे वो किसी भी मुद्दे पर खुलकर बात करते थे कि भाई ये चीज गलत है, ये चीज सही है, ये होना चाहिए, ये नहीं होना चाहिए, खुलकर कह सकते थे, कोई उनको रोकने टोकने वाला नहीं था। समझ गए? अब यहां पर आगे कहता है कि स्वतंत्रता और न्याय के बारे में राजनीतिकों एवं दार्शनिकों के पांडित्यपूर्ण लेखन को समझने और उनसे जुड़ने का यह लोकप्रिय तरीका था, क्योंकि किताबों को पढ़ना तो मुट्ठी भर शिक्षितों के लिए ही संभव था। अब यहां पर यह बात कर रहा है कि नाटक, संगीत और उत्सवी जुलूस में बहुत सारे लोग जान, जाने लगे। यहां पर इसी प्रकार की बात होती थी और यहां पर एक प्रकार से जो दार्शनिकों के लेखन होते थे, राजनीतिकों के लेखन होते थे, वो चीजें भी यहां पर दिखाई बताई जाती थी। और इसके अलावा यहां पर जो प्रिंट माध्यम था उसके वजह से भी अलग-अलग मुद्दे पर अलग-अलग लोग अपनी-अपनी राय वगैरह रख सकते थे। तो ये सारी चीजें, तो यहां पर यह काफी बदलाव आया था लोगों के जीवन में इन चीजों की वजह से। अब यहां पर आगे बढ़ें तो आगे यहां पर हमारे सामने क्या है, सारांश। सारांश में क्या बताया गया है, थोड़ा सा नेपोलियन के बारे में बात किया गया है कि देखिए 1804 में नेपोलियन बोनापार्ट ने खुद को फ्रांस का सम्राट घोषित कर दिया। सम्राट घोषित किया था 1804 में, लेकिन 1799 से ही वो एक प्रकार से काफी पावरफुल हो चुका था और काफी हद तक उसका कंट्रोल हो चुका था। लेकिन वो कितना में फॉर्मल ये होता है ना कि राज तिलक होना, राज तिलक कब हुआ था? 1804 में हुआ था। जब ये सम्राट इसने खुद को घोषित किया, अपने आसपास के इलाकों को इसने जीतना शुरू किया, मतलब कि आसपास के सभी इलाकों पर इसने हमला शुरू कर दिया और यहां पर पूरे यूरोपीय देशों की विजय यात्रा शुरू कर दी, शुरू कर दी। और जो यहां पर पुराने राजवंश थे उनको हटाकर उसने नए साम्राज्य बनाए। मतलब कि कहीं बगल में कोई छोटा सा देश है, वहां के राजा को हटाया, अपना कोई भतीजा है, चाचा है, कोई रिश्तेदार है, उसको राजगद्दी पर बैठा दिया। इस प्रकार से पूरे यूरोप में उसने नए नए साम्राज्य स्थापित कर दिए। और नेपोलियन खुद को यूरोप के आधुनिकीकरण का अग्रदूत मानता था और रियली में उसने यूरोप को आधुनिकीकरण करने का बहुत सारा काम किया था। यह चीज आप अगले क्लास के चैप्टर वन में पढ़ेंगे, यानी क्लास टेन में। यहां पर उसने कई कानून भी बनाए, जैसे निजी संपत्ति की सुरक्षा का कानून, कानून के समक्ष बराबरी का कानून, दशमलव पद्धति पर आधारित नापतोल का व्यवस्था, इस प्रकार से बहुत सारी चीजें।
शुरू शुरू में नेपोलियन के लोग बहुत समर्थन कर रहे थे यूरोप के दूसरे इलाके में भी, लेकिन आगे चलकर लोगों को पसंद नहीं आया, लोग इसका विरोध करने लगे, लोगों को लगा कि यार ये तो हम लोग पर ही हमला कर रहा है। आगे चलकर 1815 में यहां पर नेपोलियन जो था उसकी हार हो गई और वहां पर इसकी जो आधुनिक आधुनिकीकरण के जो कदम थे वो एक प्रकार से बहुत सफल हुए। फ्रांस में भी उसको अपनाया गया और दूसरे जो इलाके थे वहां पर भी लोगों ने उसको स्वीकार किया और इसके किए गए सुधारों को बहुत जगहों पर लागू भी किया गया। अब इसके बाद यहां पर छोटा सा बचता है, छोटा सा क्या कहता है कि फ्रांस स्वतंत्रता और जनवादी अधिकारों के विचार फ्रांसीसी क्रांति की सबसे महत्वपूर्ण विरासत थे। मतलब कि यहां पर जो फ्रांसीसी क्रांति हुआ उसमें मुख्य मुद्दा क्या था? स्वतंत्रता का विचार, जनवादी अधिकारों का विचार, ये बहुत महत्वपूर्ण थे। जो भी घटनाएं हुई, भले ही नेपोलियन आया, लेकिन नेपोलियन के आने के बावजूद लोगों के मन में ये विचार अच्छी तरीके से घर कर चुके थे और ये विचार आगे तक जीवित रहे। ये विचार 19वीं सदी में फ्रांस से निकलकर बाकी यूरोप में फैले और इनके कारण वहां सामंती व्यवस्था का नाश हुआ। तो फ्रांसीसी क्रांति एक तरीके से बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण इसलिए है क्योंकि यहां जो क्रांति हुई उसकी वजह से उसका असर पूरे यूरोप में पड़ा, पूरे यूरोप में क्रांतियां शुरू हो गई, हर देश में यहां पर जो सामंती व्यवस्था थी वो खत्म होने लगी, राजतंत्र खत्म होने लगा, लोग लोकतंत्र की बात करने लगे। ये चीजें इसी वजह से पॉसिबल होने पाई थी फ्रांसीसी क्रांति की वजह से। और इसके साथ ही जो औपनिवेशिक समाज थे, यानी जिन समाजों को, जिन देशों को गुलाम बनाया गया था, जैसे कि भारत देश को गुलाम बनाया गया था, यहां पर भी लोग जो थे वो संप्रभु राष्ट्र राज की स्थापना के लिए आंदोलन को करने लगे और यहां पर दासता से मुक्ति के लिए अपने विचार की नई परिभाषा दी। उदाहरण के लिए टीपू सुल्तान और राजा राम मोहन रॉय जो थे वो फ्रांस में उपजे विचारों से प्रेरणा लेने वाले लोग थे भारत में। मतलब कि बात यह है कि फ्रांसीसी क्रांति सिर्फ फ्रांस में होने वाली क्रांति नहीं थी, बल्कि इसकी वजह से पूरी दुनिया के लोग प्रभावित हुए थे। आप और हम भी प्रभावित हुए हैं क्योंकि बहुत सारे विचार वहां से आए हैं जिसने आंदोलनों को प्रेरित किया है। हमारे देश के जो आजादी के आंदोलन थे उसमें बहुत सारे लोग फ्रांसीसी क्रांति को भी पढ़ते थे, उससे प्रेरित होते थे। समझ गए? तो पूरी दुनिया इससे प्रभावित हुई है। पूरी दुनिया में लोकतंत्र का प्रसार करने में, स्वतंत्रता का प्रसार करने में फ्रांसीसी क्रांति बहुत ही महत्वपूर्ण रहा है। अब यहां पर क्रियाकलाप और प्रश्न है, इसका मतलब क्या है? मतलब है कि अध्याय समाप्त हो चुका है। मिलते हैं हम आपसे अगले वीडियो में अगले अध्याय के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।